गुड मॉर्निंग, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हाजिर हूं मैं आज आपके सामने GCP का नया लेक्चर लेकर, जिसमें आज मैं आपको डेमो करके दिखाने वाला हूं, लैब दिखाने वाला हूं कि भाई GCP के ऊपर virtual machine कैसे बनती है। ये काम हम एज्योर पे भी कर चुके हैं, एडब्ल्यूएस पे भी कर चुके हैं और आज Google Cloud Platform पे देखेंगे कि यहां पर virtual machine कैसे बनाई जाती है, क्या-क्या ऑप्शंस होते हैं, सब कुछ डिटेल में बताने वाला हूं। मतलब आप ये समझे कि लैब ही मेरे ख्याल से हमारी एक सवा घंटे की बनेगी, एक घंटे की लैब होगी, जिसमें बनाने को virtual machine में पांच मिनट में बना सकता हूं, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको एक एक बारीक से बारीक ऑप्शन के बारे में पता होना चाहिए, उसका क्या पर्पस होता है, वो क्यों इस्तेमाल किया जाता है, ये सारी बातें मैं कोशिश करूंगा कि आज के ही इस डेमो में कवर कर दूं, सो that आने वाले लेक्चर्स आपको बेहद आसान लगे। वो लैब भी फिर थोड़ी छोटी होंगी क्योंकि मैं सारे ऑप्शंस आज ही ट्राई करूंगा डिस्कस करने की, सो that आपको पता चले कि एक virtual machine कैसे क्रिएट होती है, उसके क्या-क्या ऑप्शंस हमारे पास Google Cloud में मौजूद है। आप देख सकते हैं मैंने स्क्रीन पर कुछ स्टेप्स लिखे हैं virtual machine बनाने के, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहां पे मैंने कुछ बुनियादी स्टेप लिखे हैं, लेकिन लैब में ले जाकर मैं आपको ये सारे स्टेप बहुत अच्छे से एक्सप्लोर करके दिखाने वाला हूं कि virtual machine कैसे बनाई जाती है। अगर मैं स्टेप्स की बात करूं तो log in to GCP account पहले आपको करना है। आपके पास इस लैब को करने के लिए या इस पूरी सीरीज को पढ़ने के लिए GCP का एक फ्री अकाउंट होना जरूरी है, जो ऑलरेडी मैं अपनी वीडियो में बता चुका हूं कि कैसे क्रिएट किया जाता है। उस अकाउंट को बना लीजिए। उस अकाउंट को बनाने के बाद आपको ऑप्शन में जाना है Compute Engine के। देखिए Google Cloud में ये थोड़ा सा एक कंफ्यूजिंग है कि क्या हम virtual machine को Compute Engine कहते हैं? नहीं, virtual machine को Compute Engine नहीं कहते। Compute Engine के अंदर मल्टीपल सर्विसेज अवेलेबल है, मल्टीपल ऑप्शंस अवेलेबल है। वहां पर से एक ऑप्शन होता है virtual machine का। उस virtual machine में भी एक ऑप्शन होता है VM इंस्टेंस का। जब लैब में जाऊंगा तो आपको दिखाऊंगा। तो Compute Engine पे पहले आपको जाना है। Compute Engine में जब आप जाएंगे तो आपको एक virtual machine का ऑप्शन दिखेगा, उसके नीचे सारे ऑप्शन आ रहे होंगे, जिनमें पहला ऑप्शन होगा VM इंस्टेंस का। तो आपको VM इंस्टेंस क्रिएट करना है। VM instance is nothing but a virtual machine. AWS में हम इसी को EC2 कहते हैं, AWS में जिसको EC2 कहते हैं, Azure में जिसको virtual machine कहते हैं, उसको Google Cloud में VM इंस्टेंस कहते हैं या क्रिएट virtual machine. यहां पे आप जब देखेंगे तो virtual machine ही ये लोग भी इसको कहते हैं, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, virtual machine ही ये होती है, चाहे उसको VM इंस्टेंस का हो, चाहे virtual machine का हो, चाहे कई जगह पे Compute Engine का भी अगर इस्तेमाल किया जा रहा है तो इसका मतलब है कि वो virtual machine की ही बात कर रहे हैं। आप वहां जाएंगे तो वहां आपको एक ऑप्शन नजर आएगा क्रिएट इंस्टेंस। क्रिएट इंस्टेंस का मतलब क्रिएट योर virtual machine. तो virtual machine बनाने के कुछ बेसिक स्टेप्स है कि जैसे कि आपको उसका नेम देना है कि भाई इसका नाम आप क्या ले सकते हो, तो इसका नाम आप कुछ भी ले सकते हो। स्मॉल लेटर्स का इस्तेमाल करना है, अवॉइड करिएगा कैपिटल लेटर्स का इस्तेमाल किसी भी जगह पे। स्मॉल लेटर्स में आप कुछ भी नाम ले सकते हैं, उसमें आप वन टू थ्री का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि न्यूमेरिक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं।
अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर या आप स्पेशल कैरेक्टर जिसे कहते हैं, not alpha numeric, उनका इस्तेमाल यहाँ नहीं कर सकते, ठीक है, वो अवॉइड किया जाता है। एक बात और, नेम को कभी भी आईपी एड्रेस मत रखिएगा, अपनी मशीन का आईपी एड्रेस कभी भी नाम मत रखिएगा, क्योंकि उससे आपकी मशीन को खतरा हो सकता है। तो कोई भी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन कभी भी virtual machine का नेम नहीं आपको रखनी है, ये आप चीज याद रखिएगा। लेबल्स का मतलब होता है लाइक अ टैग, जैसे AWS के अंदर हम टैग्स लगाते हैं। टैग्स कैसे होते हैं? की एंड वैल्यू नाम के पेयर होते हैं, key and value. Key and value क्या होते हैं? जैसे मैं कहूं कि कंपनी और कंपनी का नेम क्या है, technical guftgu, तो ये एक टैग मैंने यहाँ पे लगा दिया, एक लेबल मैंने यहाँ पे लगा दिया। इससे फायदा ये होगा कि जब भी आप कभी सर्च करेंगे, आ, कंपनी और उसका टैग यानी कि उसका नेम, आ, technical guftgu, तो पता चल जाएगा कितनी virtual machine मेरी, आ, इस, आ, लेबल पे बनी हुई है, यानी कितनी virtual machine. जिन फॉर एग्जांपल मैंने 10 virtual machine बनाई, मैं आपको ऐसे समझाता हूं, मैंने 10 virtual machine बनाई, उनमें से मैंने 2 मशीनों के ऊपर ये लेबल लगा दिया टीजी वाला। तो अगर फ्यूचर में मुझे ये फाइंड आउट करना है वो कौन सी दो मशीनें हैं जो technical guftgu के लिए बनाई थी, तो मैं इस लेबल की हेल्प से सर्च कर सकता हूं। मैं जब फिल्टर करूंगा और फिल्टर में टीजी नाम से सर्च करूंगा तो वही दो मशीनें निकल के आएंगी जिन पर मैंने लेबल लगा रखा था। ये कुछ ऐसे है जैसे आपकी किचन में आपके पास एक ही तरीके के सारे बॉक्सेस हैं और उस पर आपने बाहर टैग लगा दिया, टी है, कॉफी है, सॉल्ट है, शुगर है, that kind of thing, labelling आप कर देते हो, तो वो लेबल्स आप यहां पे लगा सकते हो। उसके बाद रीजन और जोन आपको सेलेक्ट करना होता है, किस रीजन में आप इस virtual machine को बनाना चाहते हैं और उसके किस जोन में आप इसको क्रिएट करना चाहते हैं, आपको वो यहाँ सेलेक्ट करना है। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया हुआ है रीजन में, मैंने, आ, लास वेगास है, ये लास वेगास का यूएस वेस्ट 4 है और जोन मैंने उसका ये ले लिया। तो यहाँ पे एक चीज आपको और लिखी मिलेगी, region is permanent, zone is permanent. इसका मतलब यह है कि बनने के बाद ये चेंज नहीं हो सकता। मशीन को माइग्रेट करना एक अलग चीज होती है, बट रीजन का परमानेंट होने का मतलब यह है कि एक बार मशीन सेट हो गई, एक बार मशीन इस रीजन में बन गई, तो फिर उसका रीजन चेंज नहीं किया जा सकता। That is, uh, ये आप याद रखिएगा। उसके बाद इंपॉर्टेंट जो ऑप्शंस आएंगे वो आएंगे मशीन फैमिली। ये सारी थ्योरी पढ़ा चुका हूं। मशीन फैमिली, मशीन फैमिली में चार ऑप्शन मिलेंगे, general purpose, compute optimize, memory optimize and GPU. For example मैंने जनरल पर्पस सेलेक्ट किया तो जनरल पर्पस के अंदर मेरे को मल्टीपल सीरीज नजर आएंगी, जैसे कि E two, N two, N one, N two D, T two D. अगर कहीं पे 1 लिखा है इसका मतलब ये जनरेशन है, तो जनरेशन 1 है, 2 लिखा है तो जनरेशन 2 है, यानी उससे लेटेस्ट है। और कहीं पे अगर एंड में डी लिखा है तो इसका मतलब यहां पे AMD प्रोसेसर का इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। और अगर कहीं पर डी नहीं लिखा है, जैसे N2 के आगे कुछ नहीं लिखा, N1 के आगे कुछ नहीं लिखा, तो इसका मतलब यहां पे इंटेल प्रोसेसर का इस्तेमाल हुआ है। इंटेल लगा होगा तो कुछ नहीं लिखा होगा, पर AMD जहां लिखा होगा वहां पे लास्ट में डी लिखा होगा, जिससे आपको पता चल जाएगा इस मशीन के बैक एंड में AMD प्रोसेसर का इस्तेमाल हो रहा है। अगर आपकी कोई ऐसी स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है कि आपको AMD का ही प्रोसेसर चाहिए और स्पेशल कैटेगरी का प्रोसेसर चाहिए कि मेरे को तो ये फलाना सीरीज ही चाहिए AMD की, तो आप इसके साथ जा सकते हैं।
जैसे ही आप सीरीज को फाइनलाइज करेंगे मशीन टाइप आ जाएंगी। मशीन टाइप में जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो सिर्फ गूगल के पास है, वो है कस्टम मशीन टाइप। ये और किसी क्लाउड में आपको नहीं मिलेगा। ये ऑप्शन सिर्फ और सिर्फ GCP के पास अवेलेबल है और जो इसको सबसे खास बना देता है in comparison to other cloud. ये कस्टम का ऑप्शन कहीं नहीं मिलेगा आपको। बाकी सारे क्लाउड में फिक्स्ड होता है कि ये ये मशीनें हैं, आप अपनी मर्जी की चुन सकते हो, लेकिन यहां पे कस्टम के अंदर आप अपनी मर्जी की रैम, अपनी मर्जी के प्रोसेसर डिफाइन कर सकते हो कि भाई अगर मुझे सिर्फ 1.75 जीबी की रैम चाहिए तो मैं 1.75 जीबी की ही एग्जैक्ट रैम का सर्वर क्रिएट कर सकता हूं। ये ऑप्शन मेरे पास यहां पे अवेलेबल है, जबकि ये अदर क्लाउड में अवेलेबल नहीं है। उसके बाद इनके पास भी कुछ प्री कॉन्फ़िगर टेम्पलेट्स होते हैं, मशीन इमेजेस होती हैं, वो शेयर्ड कोड में मिल जाएंगी, स्टैंडर्ड में मिल जाएंगी, हाई मेमोरी हाई सीपीयू मिल जाएंगी। ये कुछ मशीन टाइप है। जैसे आप स्टैंडर्ड में जाओगे तो एक नॉर्मल सीपीयू नॉर्मल रैम का सर्वर आपको उसमें कैटेगरी मिलेंगी, जैसे दो सीपीयू, चार सीपीयू, छह सीपीयू, आठ सीपीयू। पर जब आप हाई सीपीयू पे जाओगे तो यहां बीस सीपीयू, तीस सीपीयू, बत्तीस सीपीयू, चालीस सीपीयू, पचास सीपीयू, यानी हायर सीपीयू कॉन्फ़िगरेशन वाली टाइप्स आपको यहां मिलेंगी, हाई रैम वाली टाइप्स आपको यहां इस कैटेगरी में मिलेंगी, नॉर्मल वाली स्टैंडर्ड में मिलेंगी और शेयर्ड कोर में आपकी कोर जो होती है वो शेयर्ड की जाती है। तो यहां से आप अपनी मर्जी की मशीन टाइप सेलेक्ट करके उसका साइज सेलेक्ट करके आगे बढ़ सकते हैं। जब आप आगे बढ़ेंगे तो एक ऑप्शन आपके पास आएगा जहां बहुत इंपॉर्टेंट चीजें आप एडिट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपको operating systems कौन सा चाहिए, आपको Red Hat चाहिए, Debian चाहिए, Ubuntu चाहिए, विंडोज चाहिए, जो भी operating systems आपको चाहिए आप यहां पे सेलेक्ट कर सकते हैं। बूट डिस्क के ऑप्शन में जाके आपको एडिट करना पड़ेगा। यहां पे आपके पास चार टाइप्स होती हैं, public images, custom images, snapshots and existing disk. In options की बात हम आगे आने वाले लेक्चर्स में करेंगे। फिलहाल के लिए हमें पब्लिक इमेजेस का ऑप्शन सेलेक्ट करना है, जहां पे गूगल ने बहुत सारी इमेजेस ऑलरेडी पहले से डिफाइन करके डाली हुई हैं। आपको अपनी मर्जी का operating systems सेलेक्ट करना है। फॉर एग्जाम्पल मैं विंडोज सेलेक्ट करूंगा। विंडोज का मैं वर्जन 2012, 2016, 2020, 21 जो भी है वो मैं सेलेक्ट कर सकता हूं। और उसके बाद मुझे कौन सी डिस्क चाहिए, मैं किस तरह की डिस्क का इस्तेमाल करना चाहता हूं अपने बूट डिस्क के लिए, यानी कि operating systems के लिए, वो मैं डिफाइन कर सकता हूं। यहाँ पे डिस्क टाइप में देखो आपको चार चीजें नजर आ रही है, बीपीडी नजर आ रहा है, ईपीडी नजर आ रहा है, स्टैंडर्ड पीडी नजर आ रहा है और एसएसडी पीडी नजर आ रहा है। इसका मतलब है balanced persistent disk, extreme persistent disk, standard persistent disk और एसएसडी परसिस्टेंट डिस्क। चारों में बस कीमत का फर्क है और थोड़ा सा फीचर्स का फर्क है। जैसे एक्सट्रीम के नाम से क्लियर है कि भाई यहाँ पे आपको जो स्टोरेज टाइप मिलेगी वो बहुत फास्ट होगी, बट बैलेंस्ड के साथ आप जा सकते हो, बाय डिफॉल्ट यही आपको मिलेगी भी। बाकी आप चेंज करना चाहो you can go with any one, आप कोई भी सेलेक्ट कर सकते हो। बाकी ये मैंने कह दिया कि ये फीचर मैं आपको थोड़ी देर में या अगले लेक्चर में, दो थोड़ी देर में तो नहीं, मतलब आने वाले लेक्चर्स में डिस्कस करूंगा। यहाँ पे सर्विस अकाउंट की भी बात हुई है जिसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। हमें फिलहाल इस लैब को करते टाइम जो यहाँ पे डिफॉल्ट सर्विस अकाउंट लिया गया है उसी को लेके रखना है और कुछ नहीं करना है। फायरवॉल पे जब आप जाएंगे तो फायरवॉल में आपको अलाउ करना है एचटीटीपी और अलाउ एचटीटीपीएस ट्रैफिक। ये एक फीचर है जो गूगल ने ऐड कर दिया है अपने इस Console में कि भाई आप बनाते टाइम अगर आप अपने सर्वर पे कोई इंटरनेट पे सर्विस आप कोई लॉन्च कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप कोई वेब सर्वर बना रहे हैं, तो बाय डिफॉल्ट ये फायरवॉल रूल उसने यहां पर दे दिया है। पर पूरी फायरवॉल कॉन्फ़िगर अगर आप करना चाहते हैं, प्रॉपर बैक एंड पे उस virtual machine के साथ एक फायरवॉल अटैच करना चाहते हैं, एक वर्चुअल फायरवॉल अटैच करना चाहते हैं जिसमें आप अपनी मर्जी के पोर्ट्स को इनेबल करना चाहते हैं, डिसेबल करना चाहते हैं, तो वो एक अलग ऑप्शन है जो आने वाली लैब्स में मैं आपको सिखाऊंगा। फिलहाल या बाय डिफॉल्ट आपको ये दो ही ऑप्शन नजर आएंगे, तीसरा ऑप्शन नजर नहीं आएगा। आप चाहे तो अनटिक कर दीजिए, चाहे तो टिक कर दीजिए। टिक करोगे तो आप इंटरनेट आप, आपकी जो सर्विस है जो भी सर्वर पे चल रही है वो इंटरनेट पे जा पाएगी या इंटरनेट से वहां पे आपके पास तक आ पाएगी वो रिक्वेस्ट एचटीटीपी के थ्रू या एचटीटीपीएस के थ्रू। बट अगर आप अनटिक कर देते हो तो फिर आप ना तो इंटरनेट पे जा सकते हो ना कोई रिक्वेस्ट इंटरनेट से आ सकती है। ये एक इंपॉर्टेंट बात है। फिर यहां पे ये वाला जो ऑप्शन है ये आपको इसी तरीके से हाइड मिलेगा, बस ये नाम नजर आ रहे होंगे। अगर आप डिटेल कॉन्फ़िगरेशन करना चाहते हैं, जैसे कि आप अपना वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क जो है, जो आपका वर्चुअल नेटवर्क है, आप उसको चेंज करना चाहते हैं, अपने बनाए हुए नेटवर्क में इस मशीन को बनाना चाहते हैं, तो आप इस ऑप्शन पे जाएंगे। अगर आप अपनी मशीन में रूट डिस्क के साथ जो आपकी बूटेबल डिस्क है उसके अलावा एक्स्ट्रा डिस्क अटैच करना चाहते हैं, जैसे आपके लैपटॉप में सी ड्राइव होती है, डी ड्राइव होती है, ई ड्राइव होती है, तो आप सी ड्राइव तो हो गई बूट वाली जो मैंने यहां पर ली है, ये वाली मेरी बूट बूट डिस्क हो गई। पर उसके अलावा अगर मैं डी ड्राइव चाहता हूं, ई ड्राइव चाहता हूं, जैसे लैपटॉप में लगी होती है, तो आप ऐड एक्स्ट्रा डिस्क का ऑप्शन होता है, इसके अंदर आप मल्टीपल डिस्क अपने सर्वर के साथ अटैच कर सकते हो। सिक्योरिटी में जाओगे तो यहां आपको shielded vm का ऑप्शन मिलेगा। shielded vm में यह फायदा होता है कि वहां पे आपकी जो मशीन होती है वो काफी सिक्योर होती है। गूगल उस पर इस तरह की सिक्योरिटी लगा के रखता है कि कोई भी पर्सन जो है उस तक आ नहीं सकता बिना आपकी परमिशन के या बिना किसी और किसी जरिए से अगर आने की कोशिश करता है तो काफी सारे पोर्ट्स यहाँ पर डिसेबल होते हैं और बहुत सिक्योरिटी का ख्याल रखा जाता है। तो आप उस तरह की shielded vm अगर लेना चाहते हैं, और shielded vm का VM का ऑप्शन हर मशीन टाइप में नहीं मिलता, कुछ सेलेक्टेड में ही मिलता है, कुछ सेलेक्टेड रीजन्स में ही मिलता है, पर वो इस्तेमाल आप कर सकते हैं। यहाँ पे मैनेजमेंट के अंदर कुछ ऑप्शन आपको मिलेंगे, सोल टेनेंसी के अंदर कुछ ऑप्शन मिलेंगे। फिलहाल इनकी बात हम यहाँ नहीं करेंगे, लैब में ही मैं आपको दिखा दूंगा यहाँ पे क्या-क्या ऑप्शंस होते हैं। उसके बाद फाइनली लास्ट में आपके पास ऑप्शन होगा क्रिएट का, जिस पे क्लिक करते ही आपकी virtual machine within thirty seconds, thirty seconds के अंदर चालू हो जाएगी। उसके बाद अगर आपने विंडोज बनाई है तो आप उसका आरडीपी ले सकते हैं, और अगर आपने Linux मशीन बनाई है तो आप एसएसएच ले सकते हैं। वो भी मैं आपको लैब में करके दिखाऊंगा। साथ में ये एक बहुत ही बेहतरीन फीचर है जो GCP के अंदर आपको मिलता है कि यही काम जो आपने जितनी भी सेटिंग की है, जितने भी आपने पैरामीटर सेट किए हैं, जो भी नाम दिया है virtual machine को, उसी का एक इक्विवेलेंट कमांड लाइन क्रिएट हो जाता है। उस कमांड को भी आप एज इट इज अगर सीएलआई में चलाओगे तो भी virtual machine क्रिएट हो जाएगी। यानी कहने का मतलब एक सिंगल कमांड लिखने की या याद करने की जरूरत नहीं होती है Google क्लाउड पे। ये कमांड्स भी यहां पर ये आपको अपने आप क्रिएट करके दे देता है जिसका आप फ्यूचर में इस्तेमाल कर सकते हैं। उस कमांड को किसी और के साथ शेयर कर सकते हैं कि ये एज इट इज कमांड है, इसको बस रन करा दो, तुम्हारी virtual machine बन जाएगी। कुल मिला के मैं हमेशा ये बात कहता हूं कि क्लाउड को सीखने के लिए कोई कमांड आना, कोई प्रोग्रामिंग आना बिल्कुल जरूरी नहीं है। आप लोगों के माइंड में ये कंफ्यूजन होगा कि पाइथन आनी चाहिए या मेरे को जावा आनी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। यहां पे आप देख रहे हो अपने आप कमांड क्रिएट हो जाएगी। मैं आपको लैब में करके दिखाऊंगा, सारी चीजें डिटेल में करके दिखाऊंगा। बोर्ड पे जस्ट दिखाने का पर्पज ये है सो दैट एक आइडिया मिल जाए कि आज की लैब में हम क्या करने वाले हैं। इसके साथ साथ एक और इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं, गूगल में एक चीज का याद रखिएगा, जब भी आप अपनी operating system सेलेक्ट करेंगे और अगर आप विंडोज सेलेक्ट कर रहे हैं तो विंडोज में यहां एज्योर और AWS से थोड़े अलग ऑप्शन होते हैं। अगर आप विंडोज का वो कैटेगरी इस्तेमाल करना चाहते हैं जिसमें कि विंडो का पूरा GUI ग्राफिकल यूजर इंटरफेस आपको नजर आए, जहां जैसा कि नॉर्मली आपको विंडो नजर आता है, तो यहां पे डेस्कटॉप यूजर एक्सपीरियंस करके इमेज के नीचे लिखा होगा। अगर उस इमेज के नीचे लिखा है डेस्कटॉप यूजर एक्सपीरियंस अवेलेबल या कुछ इस तरीके से होगा, अगर वो लिखा है तभी आपको उसका GUI नजर आएगा। अगर आप नॉर्मल विंडो इमेज ले लोगे तो वो सिर्फ CLI के थ्रू काम करेगा, GUI के थ्रू काम नहीं करेगा। GUI के थ्रू काम करने के लिए आपको OS सेलेक्ट करते टाइम, विंडो की operating system सेलेक्ट करते टाइम ये नीचे देखना पड़ेगा कि क्या वहां यूजर एक्सपीरियंस या यूजर इंटरफेस अवेलेबल है या नहीं है। तो मैं लैब करते समय आपको ये सारी चीजें दिखाऊंगा। पहले CLI वाली विंडोज दिखाऊंगा, फिर आपको GUI वाली विंडो दिखाऊंगा, ये सारा काम आपको करके दिखाऊंगा। वहां पे एक IIS हम इंस्टॉल करेंगे। IIS को इंस्टॉल करने के बाद हमें हमारा इंटरनेट पे एक नॉर्मल इंटरनेट इंफॉर्मेशन पेज करके विंडोज का जो एक नॉर्मल पेज होता है, डिफॉल्ट पेज होता है, वो हमें नजर आएगा। और अगर वो नजर आ रहा है तो इसका मतलब हमारी फायरवॉल भी प्रॉपरली काम कर रही है, क्योंकि वो जो रिक्वेस्ट है वो HTTP ट्रैफिक पे ही जा रही है, क्योंकि अभी हमने सिक्योर तो नहीं लगाया है। तो नॉर्मल HTTP ट्रैफिक यानी पोर्ट 80 पर वो रिक्वेस्ट जा रही है। हम इंटरनेट के थ्रू उस पेज को एक्सेस करेंगे। एक्सेस करने के लिए कुछ नहीं करना, आपकी जो virtual machine बन जाएगी उसके बाद आपको दो आईपी मिलेंगी। एक आईपी मिलेगी जिसे आप कहेंगे इंटरनल आईपी और एक आईपी मिलेगी जिसे आप कहेंगे एक्सटर्नल आईपी। एक्सटर्नल आईपी का मतलब होता है पब्लिक आईपी और इंटरनल आईपी का मतलब होता है प्राइवेट आईपी। तो आपको अपनी पब्लिक आईपी का इस्तेमाल करना है। पब्लिक आईपी को कॉपी करिएगा, गूगल क्रोम में पेस्ट करिएगा और जब आप सर्च करेंगे तो आपको विंडोज का एक डिफॉल्ट पेज नजर आएगा, जिसका मतलब वो रिक्वेस्ट जो है एचटीटीपी इसके थ्रू जा रही है। अगर आप इसे अनटिक कर दोगे तो फिर आपको वो पेज नजर नहीं आएगा। ये टेस्टिंग भी आप करके देख सकते हो। अगर आपका ये टिक होगा तो आपको इंटरनेट पे वो पेज नजर आएगा। अब बाकी जितनी भी फीचर्स हैं, जितने भी ऑप्शन हैं, इवन ये कि इसकी प्राइसिंग क्या होगी, कौन सी मशीन लेने पे कितना बिल बनेगा, उस बिल में क्या-क्या चीजें होती हैं, किस-किस चीज का बिल होता है जो virtual machine में बनता है, वो सारी बातें डिटेल में डिस्कस मैं अब लैब में जाके करने वाला हूं, क्योंकि यहां बोर्ड पे बहुत ज्यादा कितना भी समझा दूं कोई फायदा नहीं होने वाला। इस लैब को देखने के बाद पहले इस लैब को देख लीजिए, लैब अभी साथ-साथ मत करिएगा, पहले पूरे वीडियो को एक बार देख लीजिए। जब पूरा वीडियो आप ये देख लें उसके बाद अगली बार इस वीडियो को जब भी देखें तब लैब साथ-साथ करें। तो पहली बार वीडियो नॉर्मली ऐसे ही देखना है, पूरा एक लेक्चर पूरा करके ये देख लीजिए, उसके बाद नेक्स्ट टाइम इस वीडियो को देखिएगा और लैब को करिएगा। मैं गारंटी दे रहा हूं आप जिंदगी में नहीं भूलेंगे GCP के जितने भी कॉन्सेप्ट्स मैं आज के लेक्चर में आपको लैब में दिखाने वाला हूं या डिस्कस करने वाला हूं। तो इस वीडियो को दो बार कम से कम देखना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी कर दो, और कमेंट बॉक्स में यह भी बताना कि आपको ये सीरीज कैसी लग रही है, क्योंकि कोशिश है जल्दी जल्दी लेक्चर्स लेके आने की और इस सीरीज को जल्दी से जल्दी पूरा करने की। कहां से देख रहे हैं, किस मुल्क से देख रहे हैं और कैसी आपको हमारी ये सीरीज लगती है जरूर बताएं, और अपने दोस्तों को रेकमेंड करें। फेसबुक पे हो सके तो इस वीडियो को शेयर करें, लिंक्डइन पे शेयर करें। वीडियो के एंड में आपको हमारे सारे लिंक्स मिल जाएंगे, जहां मैं इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, लिंक्डइन पे अवेलेबल हूं। उन लिंक्स पे जाकर मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं, मुझसे गुफ्तगू कर सकते हैं, मेरी वीडियो शेयर करके मुझे टैग कर सकते हैं। तो चलिए अब चलते हैं सीधा लैब की तरफ और देखते हैं इन सारे ऑप्शंस को वहां पर।
तो लो जी, आ गए हम अपनी लैब के ऊपर और आपको दिख रहा है कि ये नॉर्मल मैंने लॉगिन कर किया है GCP Console के अंदर, और यहाँ पे डैशबोर्ड का ऑप्शन नज़र आ रहा है, इस पर हमें क्लिक करना है। और ये देखें आपको मेरा डैशबोर्ड नज़र आ रहा है। यहाँ पे फ़िलहाल मैं technical guftgu नाम के प्रोजेक्ट में हूँ। ये मेरा प्रोजेक्ट नंबर है और ये मेरी प्रोजेक्ट आईडी है। इसके बारे में पिछले लेक्चर में हम बात कर चुके हैं। आज हमें virtual machine बनानी है, तो इसके लिए आपको इस हैमबर्गर मेन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको compute engine सर्च करना है। हो सकता है आपके केस में ये आपको नीचे नज़र आए, तो थोड़ा सा नीचे जाएंगे आप तो आपको ड्रैग ड्रॉप करने पे compute engine नीचे नज़र आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं जैसे मोर प्रोडक्ट आ रहे हैं, इस पर क्लिक करोगे तो ये और भी प्रोडक्ट आपको सारे के सारे नज़र आ जाएंगे। यहाँ पे आपको compute engine कंप्यूट के अंदर नज़र आएगा। आप इस पे जाएं और यहाँ पहला ऑप्शन है virtual machine instances के नाम से, इस पे आपको क्लिक करना है अगर आप अपनी virtual machine बनाना चाहते हैं। यहाँ पे और भी ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, instance template, sole tenant nodes, machine images, TPUs, committed use discount. धीरे धीरे इन सारी चीज़ों को भी कवर करेंगे, पर फिलहाल मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि एक विंडोज़ virtual machine कैसे बनाई जाती है Google Cloud Platform पे। तो आपको VM instances पे क्लिक करना है।
तो कुछ इस तरीके का आपको यहाँ नज़र आएगा Compute Engine एपीआई। अब आप सोचोगे यार ये इनेबल करूँ या ना करूँ, या इसे इनेबल करने से मेरे पैसे तो नहीं लगेंगे। तो आप याद रखिएगा Google Cloud के अंदर ये बाकी क्लाउड से थोड़ा अलग है, एज्योर या AWS से। यहाँ पे आप जिस भी सर्विस को इस्तेमाल करेंगे ये पहले उसकी एपीआई आपको इनेबल करने के लिए कहेगा। तो आपको जस्ट इस एपीआई इनेबल पे क्लिक करना है और अगर आप बिना इनेबल किए इसको ट्राई करके देखना चाहते हैं तो डायरेक्ट आप इस पर भी क्लिक करके ट्राई दिस एपीआई, आप इस पे क्लिक करके आप देख सकते हो कि ये एपीआई इनेबल करने के बाद किस तरीके से काम करेगी, सर्विस कैसी दिखेगी। आप उस सर्विस को ट्राई भी करके देख सकते हो। बट हमारे केस में हमें ट्राई करने की ज़रूरत नहीं है, हम सीधा इनेबल पे क्लिक करते हैं। तो आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन के अंदर भी मुझे यहाँ पे enable service compute dot Google A P Is dot com ये इनेबल हो रही है। तो थोड़ा सा टाइम लग रहा है इसमें, तो वैसे ये एकदम से हो जाता है बट कई बार इसमें टाइम भी लग जाता है। तो ये जैसे इनेबल होता है मैं आपको आगे के स्टेप दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरा एपीआई इनेबल हो गया और यहाँ पे नोटिफिकेशन में आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको मैसेज भी नज़र आएगा enable service compute dot Google A P Is dot com. इसमें तकरीबन एक मिनट के आसपास का टाइम लग गया है। तो ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आपको नज़र आएगा। मैं एक बार इसके बारे में भी आपको समझा देता हूँ सो that आप बाद में ये ना कहें कि सर ये क्या-क्या चीज़ें हैं। देखें आप यहाँ पे क्रिएट इंस्टेंस आपको नज़र आ रहा है, तो अगर आप अपनी virtual machine बनाना चाहते हैं तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आप कोई मशीन इंपोर्ट करके क्लाउड पे लाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे ला सकते हैं, इंपोर्ट का ऑप्शन यहाँ पे है। रिफ़्रेश करना चाहते हैं तो यहाँ से हो जाएगा। अगर आपकी मशीन स्टार्ट है, स्टॉप करनी है तो यहाँ से होगी, स्टॉप है स्टार्ट करनी है तो यहाँ से होगी। इस तरह के ऑप्शंस आपको यहाँ दिखेंगे। यहाँ पे ये फिल्टर का ऑप्शन है, ये कैसे यूज़ होता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल कोई वीएम बनी हुई नहीं है इसीलिए अभी यहाँ पे सब कुछ खाली नज़र आ रहा है। कुछ ऑप्शन है स्टेटस, नेम, जोन, ये सब क्या होते हैं मैं आपको बताऊंगा। लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं फिलहाल मैं जो भी काम करूंगा इस वीएम इंस्टेंस वाले ऑप्शन में करूंगा, लेकिन बाद में मैं आपको दिखाऊंगा कि इंस्टेंस टेम्पलेट में कैसे काम होता है, सोल टेनेंट नोड क्या होते हैं, मशीन इमेजेस क्या होती हैं, टीपीयू एक स्पेशल फीचर है Google Cloud के अंदर, ये आपको यहाँ पे मिलते हैं, टेंसर प्रोसेसिंग यूनिट, इसके बारे में बात करेंगे। कमिटेड यूज डिस्काउंट अगर आप लेना चाहते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, एक साल से तीन साल तक के लिए virtual machine अगर आप लेना चाहते हैं तो आप ज़्यादा डिस्काउंट सत्तर पचहत्तर परसेंट तक का डिस्काउंट उठा सकते हैं, वो यहाँ ऑप्शन आपको मिल जाएगा। वीएम से रिलेटेड डिस्क के ऑप्शन, स्नैपशॉट, इमेजेस, सारे ऑप्शन आपको यहाँ नज़र आएंगे। मार्केट प्लेस इनका भी होता है, जैसे AWS मार्केट प्लेस मैंने आपको दिखाया था AWS के लेक्चर्स में। और गाइज जिस भी लैब को आप करोगे, जिस भी चीज़ को आप करोगे, फॉर एग्जांपल अभी मैं वीएम इंस्टेंसेस पढ़ रहा हूँ, तो उससे रिलेटेड यहाँ पे एक बेसिक सी बात लिखी होती है जिससे आपको आइडिया लग जाता है ये सर्विस किस काम आती है।
फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे लिखा है VM instances, compute engine lets you use virtual machine that runs on Google's infrastructure, create micro VM or larger instance running Debian, Windows or other standard images. Create your first VM instance, import it using a migration service or try to quick start to build a sample app. ये कहते हैं भाई देखो ये सारी चीज़ें यहाँ हो सकती हैं, आप virtual machine बना सकते हो, आप बाकी सारे काम कर सकते हो, आप इंपोर्ट कर सकते हो अगर कहीं मशीन कहीं और चल रही है, किसी और क्लाउड या, अ, ऑन प्रमाइसिस पे चल रही है। और सबसे दिलचस्प बात यहाँ पे ये है कि टेक द क्विक स्टार्ट, अगर आप इस पे क्लिक करोगे तो ये आपको पूरा गाइड करेगा कि भाई आपने कैसे इस लैब को परफॉर्म करना है, विंडो की मशीन कैसे बनानी है, स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ आपको बताई जाएगी। इवन अगर आप प्राइसिंग की बात करेंगे तो आप अंडरस्टैंड प्राइसिंग पे क्लिक करें। virtual machine का जो प्राइस होता है मैं आपको बता देता हूं यहाँ पे वो किन चीज़ों पे डिपेंड करेगा, क्योंकि मैं जब लैब कराऊंगा तो भी आपको ये चीज़ें मैं डिस्कस करूंगा और फिलहाल भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि प्राइसिंग मैटर किस चीज़ पे करती है। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, एक मिनट, ये देखिए आप यहाँ पे आप देख सकते हैं प्राइसिंग मैटर करेगी कि आपने कितने वर्चुअल सीपीयू लिए हैं और कितनी मेमोरी आपने ली है। यानी जो आपका वीएम का प्राइस होगा उसमें मेजर प्राइस वर्चुअल सीपीयू और मेमोरी कितनी कितनी आपने ली है, इसके बेस्ड पे आपका प्राइस जो है वो कैलकुलेट होगा। लेकिन खाली वीएम के प्राइस में यही प्राइस नहीं होता, एक तो ये प्राइस होता है, इसके अलावा operating systems का अगर कोई लाइसेंस का प्राइस है तो वो होता है, और कितनी आपने स्टोरेज उसके साथ में लगाई है एज अ डिस्क स्टोरेज जो आपकी लगी होती है वो कितनी है उसका प्राइस है। यानी ओवरऑल तीन चीज़ों का प्राइस होता है, एक तो वीसीपीयू और मेमोरी का, एक operating systems का और एक स्टोरेज का। इन प्राइसेस के बेस पे किसी वीएम का प्राइस डिसाइडेड होता है। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि प्राइस जो होता है वो हर रीजन में अलग-अलग होता है, यानी अमेरिका में अलग होगा, मुंबई में अलग होगा, टोक्यो में अलग होगा, यूरोप में अलग होगा। हर एक रीजन के अंदर जो प्राइस है उसमें हल्का फुल्का कम ज़्यादा का फ़र्क होगा। तो ये भी मैंने आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया है। अब मैं आपको आगे लेके चलता हूँ, तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ। मैं ये क्विक स्टार्ट जो गाइड है इसको मैं क्लोज करता हूँ, इसको लीव कर देते हैं। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके पास लेफ्ट साइड में काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। मैं इसको भी ड्रैग ड्रॉप कर थोड़ा सा ड्रॉप डाउन करके दिखा देता हूँ। इंस्टेंस ग्रुप्स हैं, हेल्थ चेक है, ओएस पैच मैनेजमेंट है, Servers, network, bare metal solution भी है आपके पास। मेटा डेटा से रिलेटेड कुछ काम करना है या सिक्योरिटी स्कैन करना है तो ये भी है। धीरे धीरे जब हम GCP के लेक्चर्स फिनिश करेंगे तो ये सारी चीज़ें आपको ओवरऑल आइडिया लग चुका होगा। आज virtual machine का पहला ही लेक्चर है, मतलब जिसमें मैं लैब करा रहा हूँ, तो धीरे धीरे आप सीख जाओगे। अगर आप मशीन बनाना चाहते हो तो आप यहाँ भी क्रिएट क्लिक कर सकते हो, और फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो आपको ये ऑप्शन भी नजर आएगा क्रिएट इंस्टेंस। चाहे यहाँ पर क्लिक करो या यहाँ पर करो, एक ही बात है। मैं यहीं पर करूँगा ताकि हर बार आपको यही ऑप्शन की हैबिट पड़ जाए। तो आपने यहाँ क्लिक करना है, आपको कुछ इस तरीके का नजर आएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको लिखा आ रहा है कि भाई इसका नाम क्या देना है। अगर आपको कुछ नहीं पता कि भाई इस सर्विस का मतलब क्या है, इस ऑप्शन का मतलब क्या है, नेम क्या होता है या कि क्यों हमें नाम देना है, तो यहाँ पे ना एक क्वेश्चन मार्क बना होगा। तो यहाँ पे आपको उसके बारे में लिखा होगा कि भाई आपने यहाँ पे क्या एंट्री करनी है। जैसे यहाँ लिखा है कि name must start with a lower case letter followed by up to 62 lower case letter, number और हाइफन। एक दिलचस्प बात मैं आपको बता दूं, सिर्फ इसी क्लाउड के बारे में नहीं, हर क्लाउड के बारे में, कैपिटल लेटर्स का इस्तेमाल अवॉइड करिएगा। कैपिटल लेटर्स को क्लाउड पे इस्तेमाल नहीं किया जाता क्योंकि बैक एंड पे ये केस सेंसिटिव भी है और जावा में अब डिज़ाइन होते हैं, तो यहाँ पे जो है आपने कैपिटल लेटर्स का इस्तेमाल नहीं करना। यहाँ पे आप इसका नाम बदल के देना चाहे, मैं कहता हूँ इसका नाम मैं दे रहा हूँ technical guftgu VM, मैं इसको ये नाम देना चाहता हूँ तो मैं इसको ये नाम दे दूंगा। तो नाम आपकी virtual machine का कुछ भी हो सकता है। जनरली जब आप नाम देते हैं तो आप नाम जो देंगे वो कुछ इस तरीके से देंगे, विंडोज़ और technical guftgu, या जिस भी कंपनी के लिए आप काम कर रहे हैं, आईबीएम के लिए कर रहे हैं तो आईबीएम देंगे, गूगल के लिए कर रहे हैं तो गूगल देंगे। तो उससे क्या रहता है आपको पता रहता है। अगर यहाँ पे नहीं देना चाहते, यहाँ पे आपने लिख दिया technical guftgu VM, तो आप लेबल्स लगा सकते हैं। लेबल्स क्या होते हैं, जैसे AWS में टैग्स होते हैं, यहाँ पे लेबल होते हैं। यानी आपको याद है आप घर में जब मसाले रखते हैं किचन के अंदर तो सारे डब्बे एक जैसे होते हैं स्टील के, तो एक पे आप स्टिकर लगा देते हैं टी का, एक पे शुगर का, एक पे सॉल्ट का। उससे क्या होता है, दूर से देखते ही पता चल जाता है कि इस डब्बे के अंदर नमक रखा हुआ है, इस डब्बे के अंदर चीनी रखी हुई है। सिमिलरली आप यहाँ पे टैगिंग कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे कहता हूँ नेम और यहाँ पे मैं नाम दे देता हूँ IBM। तो इस टैग से ये मतलब हो जाएगा कि भाई आप जो है आ, ये क्या कह रहे हैं, वैल्यू वन में I think only hyphen under low character and numbers are allowed. अच्छा देखा, मैंने खुद ही गलती कर दी, मैंने कैपिटल में लिख लिया था। तो यहाँ पे की में नेम लिखना है, वैल्यू में IBM लिखना है। तो इससे क्या होगा कि आप कभी भी अगर ये सर्च करना चाहते हैं कि मेरे पूरे प्रोजेक्ट में IBM वाली virtual machine कौन सी है, तो आप फिल्टर में IBM को सर्च कर सकते हैं, क्योंकि आपने लेबल लगा रखा है। लेबल नहीं लगा रखा तो नहीं सर्च कर पाओगे। तो बेटर है कि आप लेबल हमेशा लगाएं। लेबल कितने लग सकते हैं ये चीज़ आप चेक कर सकते हैं। मेरे ख्याल से 50 बाय डिफ़ॉल्ट होते हैं। आप फिर भी एग्जैक्ट वैल्यू चेक कर लीजिएगा इसकी डॉक्यूमेंटेशन में जाके। आप और लेबल लगाना चाहते हैं लगा सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप कहते हो प्रोजेक्ट, आप किस प्रोजेक्ट में काम कर रहे हो। मैं कहता हूँ मैं यहाँ पे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में काम कर रहा हूँ, तो मैंने एक और लगा दिया यहाँ पे लेबल लगा दिया प्रोजेक्ट में डेवलपमेंट। तो आप इस तरीके से मल्टीपल लेबल्स यहाँ पे लगा सकते हैं। अच्छा, Google Cloud में खूबसूरत बात क्या है कि जो प्राइस होता है ना वो आपको यहाँ साइड में ही नज़र आता रहता है। आप देखो अभी मैंने मशीन बनाई भी नहीं है और यहाँ पे ये बता रहा है कि भाई अगर ये मशीन जो अभी बाय डिफ़ॉल्ट आपने जो भी साइज़ सेलेक्ट किया है, जो भी टाइप सेलेक्ट किया है, जो सीरीज़ आपने ली है, जो फैमिली आपने ली है, उसके हिसाब से जो बिल बन रहा है वो अट्ठाईस डॉलर का मेरा बन रहा है। मंथली बिल है ये आपको यहाँ दिख रहा है। और आवरली कितना बनेगा, 0.04 डॉलर का आवरली बिल बनेगा। तो ये एक अच्छी चीज़ है Google Cloud के अंदर कि यहाँ पे बिल आपको साइड में दिखता रहता है। तो अगर ऐसा नहीं है कि लास्ट में दिखेगा जब आप बिल्कुल क्रिएशन के पेज पेज पे पहुंच जाओगे, जैसा कि एज्योर या ए डब्ल्यू एस क्लाउड में होता है। यहाँ पे राइट में ही आपको दिखाता रहेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने साइज़ को चेंज किया, आपने जैसे अपने साइज़ को चेंज करके एन टू डी कर दिया, तो एकदम से ये प्राइस बदल देगा। आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें एकदम से इसने प्राइस को बदल के 56 डॉलर कर दिया, यानी प्राइस ज़्यादा हो गया। मैं अगर यहाँ पे इस ऑप्शन को सेलेक्ट करके एन टू डी की जगह मैं टी टू डी कर दूं तो आप देखिएगा यहाँ पे प्राइस क्या होता है। देखें 35 डॉलर हो गया। अब मैं कहता हूं कि मैं यहाँ पे कोई दूसरी का फैमिली का लेना चाहता हूं, मैं सी टू सी टू ले लेता हूं फॉर एग्जाम्पल, एक सौ अड़तीस डॉलर हो गया। तो इसका फ़ायदा ये है कि आप बनाते टाइम ही एक अच्छा खासा आइडिया आपको लग जाता है कि भाई मेरा बजट कितना है और मैंने बनाना क्या है। अच्छा, उसके बाद मैंने आपको जस्ट अभी बताया कि प्राइस के अंदर जो ये मेरा मंथली बिल है, इस बिल में किस किस चीज़ का बिल होता है आप देख सकते हो। वर्चुअल सीपीयू और मेमोरी यानी कि रैम, मेमोरी का मतलब रैम होता है, तो इसका बिल लगा हुआ है। उसके साथ साथ इसके साथ आपने कितनी स्टोरेज का इस्तेमाल किया है उसका बिल लगा है। और यहाँ पे ओएस का बिल नहीं लगा। ओएस का बिल क्यों नहीं लगा? क्योंकि हमने अभी ओएस लिया ही नहीं है, हमने कोई लाइसेंस वाला operating systems नहीं लिया। तो आप अगर कोई लाइसेंस वाला लोगे तो ओएस का भी बिल लगेगा। मैं आपको दिखाता हूं, मैं यहाँ पे operating systems में जाके विंडोज सेलेक्ट कर लेता हूं और मैं इस विंडोज को सेलेक्ट करता हूं और अब आप इसका बिल देखिएगा, आपको operating systems का भी बिल नजर आएगा। मैं आपको दिखाता हूं, ये देखिए आप यहाँ पे आपको सीपीयू का और मेमोरी का बिल दिख रहा है और ये है आपका operating systems का bill. Premium image usage fee यानी कि लाइसेंस की जो फीस है वो आप देख सकते हो एक सौ चौंतीस डॉलर की फीस है। तकरीबन तकरीबन जितना सर्वर के लिए आप रैम और सीपीयू के लिए पैसा चुका रहे हो, इक्वली उतना ही पैसा आपको कहीं ना कहीं लाइसेंस की फीस में देना पड़ रहा है, विंडोज़ का जो लाइसेंस होता है। तो आप समझ सकते हैं कि विंडोज़ के लाइसेंस कितने कॉस्टली होते हैं। और गाइज यही वजह है कि आज दुनिया की मैक्सिमम इंडस्ट्री Linux पे काम कर रही है। बहुत सारे लोग कहते हैं Linux बहुत अच्छा होता है, सिक्योर होता है, ऐसा होता है, फलाना होता है, ढिमाका होता है। सच्चाई ये है कि Linux सस्ता होता है बॉस, वहाँ पे लाइसेंस की फ़ीस नहीं देनी पड़ती जैसे विंडोज़ के केस में देनी पड़ती है। और जब चीज़ें सस्ती होती हैं तो हम अपने आप ही उसके ना दस पॉजिटिव पॉइंट्स अपने आप फाइंड आउट कर लेते हैं, उसमें खूबियाँ अपने आप निकाल लेते हैं कि भाई Linux के अंदर ये अच्छा है, Linux के अंदर वो अच्छा है। पर सच्चाई ये है कि Linux में आपको कोई बाउंडेशन नहीं है, आप लाइसेंस नहीं लेना चाहते तो ना लीजिए। ओवरऑल वही सारे फीचर, चार V C P U, सोलह जी बी रैम के साथ आपको ये मशीन आधे प्राइस पे मिल जाएगी अगर आप Linux पे चलाते हो। गाइज यही वजह है कि आज सारी इंडस्ट्री Linux पे काम कर रही है, क्योंकि ओवरऑल कहीं ना कहीं पैसा मैटर करता है हर कंपनी के अंदर, ठीक है, बाकी कोई चीज़ मैटर नहीं करती। अगर आज विंडोज़ अपनी लाइसेंस फीस को हटा दे पूरे तरीके से और ओपन सोर्स बना दे, मैं गारंटी देता हूं कि लोग Linux को छोड़ के विंडो की तरफ आ जाएंगे, क्योंकि देखिए सस्ता जो भी होगा पब्लिक वहां अट्रैक्ट होती है। तो मैं यहाँ पे अगर इसको अब operating systems में यहाँ पे CentOS ले लूँ तो आप प्राइस देखिए, यहाँ पे आप प्राइस देखिए, I think CentOS में तो लाइसेंस फीस है नहीं है, तो आप देख सकते हैं 139। अब इसी को मैं यहाँ पे मशीन का साइज चेंज कर देता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ। मैं जनरल पर्पस पे आ जाता हूँ और यहाँ पे एन वन पे आ जाता हूँ, जो कि इसकी फर्स्ट जनरेशन है। तो आप देख सकते हैं प्राइस कितना हो जाएगा इसका, ये देखें सिर्फ उनतीस डॉलर पूरे महीने का बिल है। तो आप इस तरीके से अपने जो बिल हैं उसको चेक कर सकते हैं, उसी हिसाब से आपको पे करना है। और गूगल में एक अच्छी चीज़ मैं आपको और बता दूं जो अभी ये दे रहा है अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटजी की वजह से, ये आपको सस्टेन यूज़ डिस्काउंट देता है। ये कहता है अगर आप नॉर्मली भी कोई मशीन क्रिएट करोगे तो भी मैं आपको एक नॉर्मल डिस्काउंट आपको दूंगा। आप इस कंपेयर कर सकते हैं, अभी जो मैं मशीन क्रिएट कर रहा हूँ इसको कंपेयर कर सकते हैं ए डब्ल्यू एस में ऑन डिमांड इंस्टेंस के साथ। ए डब्ल्यू एस में जो ऑन डिमांड होता है उसमें किसी तरीके का कोई डिस्काउंट ए डब्ल्यू एस नहीं देता है, लेकिन अगर आप इस मशीन की बात करें जिसे हम यहाँ क्रिएट कर रहे हैं, गूगल उस पर भी आपको कुछ डॉलर का डिस्काउंट दे रहा है। कुल मिला के गूगल ये कोशिश कर रहा है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट को कैप्चर कर ले। ए डब्ल्यू एस जैसी कंपनीज़ और एज्योर जैसी कंपनीज़ को छोड़ के लोग इनका क्लाउड इस्तेमाल करने लगे, और गाइज इसी वजह से गूगल जो है इस तरह की स्ट्रैटेजी अपना रहा है। अच्छा, अब आते हैं रीजन पे। देखो रीजन के हिसाब से भी प्राइस में फ़र्क होता है क्या, चेक कर लेते हैं। अभी 29.54 था, अब आप चेक करिएगा क्या बिल आ रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए 31.55, सेम मशीन का बिल बदल गया। अब इसी को मैं यहाँ पे यूरोप में बनाता हूँ, वार्सा के अंदर। अब प्राइस चेक करते हैं, अब क्या प्राइस है, देखिए 33 हो गया। अब मैं इसको इंडिया में बनाता हूँ, मुंबई के अंदर, 31.55 हो गया। यानी प्राइस बदल रहा है, जैसे जैसे आप रीजन बदल रहे हैं प्राइस बदल रहा है। सेम मशीन का, मशीन का साइज सेम है, मशीन में स्टोरेज सेम है, सब कुछ सेम है, लेकिन फिर भी प्राइस में फ़र्क आ रहा है। क्यों फ़र्क आ रहा है गाइज? ये सिंपल सी बात है, आप एप्पल का फ़ोन अमेरिका से खरीदते हो अलग रेट पे मिलता है, दुबई से खरीदते हो अलग रेट पे मिलता है, इंडिया में खरीदते हो अलग रेट पे मिलेगा, और लंदन में खरीदोगे अलग रेट पे मिलेगा। क्यों मिलेगा? टैक्सेस, आप भी जानते हैं टैक्सेस अलग अलग होते हैं। सिमिलरली हर कंट्री में सर्विस चार्ज अलग होता है, टैक्सेस अलग होते हैं, उसी के अकॉर्डिंग जो है क्लाउड में भी फिर वो प्राइस पे फ़र्क पड़ता है। तो जनरली आपको अमेरिका में मेरा ख्याल है, जैसे इंडिया में 31.55 है, अमेरिका में आपको सस्ता मिलेगा ऐसा मुझे लगता है। आ, उसकी वजह यह है कि अमेरिका की ही कंपनी है तो अपनी कंपनियों को भी थोड़ा प्रमोट भी है। फैसिलिटी देखो आप देख सकते हो 28.92, यानी काफ़ी सस्ता है in comparison to non American countries, right. तो अमेरिका के अंदर जो है वहाँ पे ये सस्ता प्राइस है क्योंकि कंपनी वहाँ की है, पॉलिसीज़ जो है इनको सपोर्ट करती हैं वहाँ की गवर्नमेंट और जो भी चीज़ें हैं, तो प्राइस आपको जनरली अमेरिका में सस्ता मिलेगा। सिर्फ इसी क्लाउड में नहीं, आप किसी भी क्लाउड में जाएंगे तो आपको प्राइस जो है अमेरिका के अंदर वो सर्विस सस्ती मिलती है। पर आपको हमेशा सर्वर वहाँ बनाना है जहाँ आपके कस्टमर्स हैं। फॉर एग्जांपल अगर मेरे कस्टमर इंडिया में हैं, मेरी मैक्सिमम एप्लीकेशन इंडिया में चलनी है, तो आप कभी भी सर्वर को अमेरिका में नहीं बनाओगे या किसी और कंट्री में नहीं बनाओगे, बजाय उसके आप उसको इंडिया में यानी कि मुंबई में बनाओगे। रीजन के अंदर आप देख सकते हैं एशिया साउथ वन, ये रीजन का नाम है और वन के आगे डैश करके ए बी सी अगर आप लिख दोगे तो वो जोन बन जाता है। तो मैं इस मशीन को वन ए में बनाना चाहता हूँ, वन बी में बनाना चाहता हूँ या वन सी में बनाना चाहता हूँ, ये मेरी खुद की चॉइस है। फॉर एग्जाम्पल मैं वन ए में बना लेता हूँ। तो यहाँ पे एक और चीज़ लिखी है, region is permanent, zone is permanent. याद रखिएगा एक बार virtual machine बनाने के बाद रीजन और जोन कभी भी चेंज नहीं होते हैं। अब आप कहेंगे तो सर क्या इसका मतलब हम virtual machine को बदल नहीं सकते, दूसरी जगह लेके नहीं जा सकते? वो एक प्रोसेस है, वो एक अलग चीज़ है कि आप virtual machine को माइग्रेट कर रहे हैं, आप virtual machine को कहीं और मूव कर रहे हैं, दैट इज डिफरेंट थिंग. पर नॉर्मली एक मशीन जहां चलती है उसी में रहती है। और ये भी याद रखिएगा कि अगर कोई मशीन बैक एंड पे ख़राब हो जाती है, क्योंकि आपको पता है कि गूगल जो है उसके डेटा सेंटर में बहुत सारे होस्ट मशीन यानी कि हार्डवेयर होते हैं जिनके ऊपर यह वीएम बनी होती हैं। इन केस अगर एक हार्डवेयर ख़राब हो जाता है तो उसी जोन के अंदर, उसी डेटा सेंटर के अंदर दूसरे हार्डवेयर पे आपकी virtual machine गूगल क्रिएट कर देता है, वो कभी जोन चेंज नहीं करता है, ऑलवेज रिमेंबर। इसके बाद गाइज देखिए, मैं आपको ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ थ्योरी में पिछले लेक्चर में कि virtual machine की फैमिली कौन सी होती हैं। हमारे पास चार फैमिली होती हैं, जनरल पर्पस होती है, कंप्यूट ऑप्टिमाइज होती है, मेमोरी ऑप्टिमाइज होती है और जीपीयू यानी कि जहां पे आपको एनवीडिया का ग्राफिक कार्ड मिल जाता है वो भी हमारे पास होती है। पर यह महंगी होती है, आप देख सकते हो जैसे ही मैंने जीपीयू सेलेक्ट किया मशीन जो है दो सौ इकतालीस डॉलर के आसपास पहुंच गई और उसमें जो मेजर खर्चा है वो तीन सौ डॉलर का लगभग लगभग जो खर्चा है सिर्फ और सिर्फ ग्राफिक कार्ड का खर्चा है। तो इस तरह के सर्वर आप इस्तेमाल करेंगे जब आप कोई गेमिंग एप्लीकेशन बना रहे हैं या कोई प्रोसेसिंग आपको बहुत फास्ट चाहिए, ग्राफिक प्रोसेसिंग या इमेज प्रोसेसिंग आप कर रहे हैं, उस केस में आप इस तरह के सर्वर का इस्तेमाल करेंगे। फिलहाल हमारे केस में क्योंकि हमने लैब करनी है, मैं एन वन का इस्तेमाल करूंगा। अच्छा, एक और चीज़ आपको दिखा दूं, क्योंकि आप कहेंगे सर हमें तो पैसे मिले हुए हैं, ये देखो हमें बाईस हज़ार रुपये मिले हुए हैं, तो हम तो कुछ भी बना सकते हैं ना। तो मैं आपको दिखाता हूँ, अगर मैं ये जीपीयू सेलेक्ट करूँगा तो क्या मैं इसे बना सकता हूँ?
चेक कर लें। आपको यहाँ लास्ट में एक मैसेज दिखेगा, your free trial credit will be used for this VM instance. तो जी हाँ, आप बना सकते हैं। अगर यहाँ पे लास्ट में ये मैसेज आपको लिखा आ रहा है कि फ्री ट्रायल वाले पैसे आपके इस्तेमाल हो सकते हैं इस मशीन को बनाने में, ऑफ कोर्स आप इसे यूज़ कर सकते हैं, बट मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि फ़िलहाल आप इतनी बड़ी बड़ी मशीनें बनाएं, और बना भी लेते हो तो डिलीट करना मत भूलना, नहीं तो ये सारे पैसे आपके एक ही दिन में ख़त्म हो जाएंगे। ठीक है, तो फिलहाल मैं जनरल पर्पज़ पे जाता हूँ, यहाँ पे एन वन सीरीज़ लेता हूँ। एन वन सीरीज़ के देखिए आप जनरल पर्पज़ में मेरे पास कौन सी सीरीज़ है, मैं ऑलरेडी आपको थ्योरी में पढ़ा चुका हूँ। एन वन है, ई टू है, एन टू है, एन टू डी है, टी टू डी है। याद रखिएगा जो इसमें टू लिखा होता है या वन लिखा होता है लास्ट में, जैसे यहाँ पे आपको ई टू दिख रहा है, तो यहाँ पे जो टू है वो जनरेशन को बता रहा है कि ये सेकंड जनरेशन है। एन वन अगर नीचे लिखा है, जैसे फर्स्ट जनरेशन, ये देखो फर्स्ट जनरेशन लिखा है, ये सेकंड जनरेशन है, जिसमें टू लगा होगा वो सेकंड जनरेशन है। अगर किसी टू के बाद डी लिखा है तो याद रखिएगा उस virtual machine में ए एम डी प्रोसेसर इस्तेमाल किया जा रहा है, पावर्ड बाय ए एम डी, आप देख सकते हो। और अगर कहीं पर डी नहीं लिखा है तो ये मान के चलना है कि वहाँ पे इंटेल का प्रोसेसर चल रहा है। इंटेल के बहुत सारे होते हैं, जैसे कास्केड लेक है हमारे पास, और भी आपको मिल जाएंगे। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। अगर डी लगा है तो ए एम डी प्रोसेसर इस्तेमाल हो रहा है। टू और वन जो है वो जनरली जनरेशंस को दिखाता है, यानी कि वन का मतलब है पुरानी generation, second generation, third generation. तो जनरेशन जितनी एडवांस होगी मशीन उतनी ही ज़्यादा लेटेस्ट होगी, आप ऐसा समझ सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको भी क्लीन कर देता हूँ। I hope मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि आपको एक एक छोटा छोटा ऑप्शन भी आपको समझा दूँ, छोटे से छोटा ऑप्शन आपको समझाता हुआ चलूँ। देखिए मशीन फैमिली है जनरल पर्पस, उसमें सीरीज है एन वन, सीरीज के अंदर फिर टाइप्स हैं। टाइप का मतलब कि एक में दो सीपीयू लगे हैं, एक में चार लगे हैं, आठ लगे हैं, आपको कौन सा चाहिए आप सिलेक्ट कर सकते हो। प्री कॉन्फ़िगर टाइप है ये, यानी कि फिक्स्ड साइज है, एक वी सी पी यू वाला, दो वी सी पी यू वाला, चार वी सी पी यू वाला, एक सीपीयू में दो वी सी पी यू होते हैं, आपको याद रखना है। तो यहाँ पे उस हिसाब से आपको टाइप दिए गए हैं, सोलह वी सी पी यू, बत्तीस वी सी पी यू, और ये कहाँ तक है मैक्सिमम आप देखो तो 96 virtual CPU आपको जनरल पर्पस के अंदर मिल जाएंगे। और अगर मैं रैम की बात करूं तो मैक्सिमम रैम आपको यहाँ जो मिलेगी वो आपको मिलेगी छह सौ चौबीस जी बी। तो छह सौ चौबीस जी बी रैम का आपको सर्वर यहाँ पे मिल जाएगा। तो अगर इसको मैं सेलेक्ट करूं तो आप प्राइस देख सकते हैं, इसकी प्राइस कितनी आएगी यहाँ पे चेक कर लेते हैं। तीन हज़ार चार सौ सतासी रुपये का इसका महीने का खर्चा है, आप देख सकते हैं। तो अच्छा खासा खर्चा है और उसमें चौदह सौ रुपये समथिंग का तो गूगल आपको डिस्काउंट भी दे रहा है, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। अदरवाइज इसका एक्चुअल प्राइस तो पाँच हज़ार डॉलर के आसपास पड़ रहा है। ठीक है, तो आप देख सकते हो कि इस तरीके की ये मशीन की कॉस्टिंग पड़ने वाली है। तो मैं यहाँ पे, क्योंकि हमें सिर्फ लैब करनी है, तो हम यहाँ पे एक सस्ता सा सर्वर ले लेते हैं।
ये वाला ले लेते हैं, one V C P U and three point seven five G B of RAM, ठीक है, ये मैंने यहाँ पे ले लिया। C P U platform and G P U पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा कि क्या आप ऑटोमेटिक C P U platform लेना चाहते हैं या आपकी अपनी कोई रिक्वायरमेंट है कि मुझे इंटेल का स्काई लेक चाहिए, ब्रॉडवेल चाहिए, हैजवेल चाहिए, उससे लेटर वर्जन चाहिए। तो इस तरह की ऑप्शंस भी आपके पास हैं जहां आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि मुझे तो इंटेल सैंडी ब्रिज वाला ही चाहिए या उससे आगे का वर्जन चाहिए, तो आप वहां भी जा सकते हैं अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग। अदरवाइज ये खुद से ऑटोमेटिक कर देता है सारे काम को और ऑटोमेटिकली सेलेक्ट कर लेता है। अगर आप इसी मशीन के साथ जीपीयू लगाना चाहते हैं तो जीपीयू लगा सकते हैं, लेकिन आप देख सकते हैं to select Nvidia Tesla K eighty choose a different zone, यानी कि हर सर्विस हर जोन में नहीं होती है। एशिया के अंदर ये सर्विस आपको नहीं मिल पाएगी, ये इस चीज़ को बता रहा है। और जीपीयू भी आप हर सर्वर के साथ नहीं लगा सकते, इट डिपेंड्स कि किस सर्वर के साथ ये कंपैटिबल है और किस सर्वर के साथ ये कंपैटिबल नहीं है। तो ये हो गई बात। यहाँ पे enable to use screen capturing and recording tool, अगर आप कुछ स्क्रीन कैप्चर करना चाहते हैं तो आप वो कर सकते हैं। इनेबल डिस्प्ले डिवाइस, तो आपको कुछ इमेजेस नज़र आएंगे, जैसे कि मशीन के बूट होने की इमेज आपको मिल जाएगी, तो जिससे आपको पता चलेगा मेरा मशीन बूट हुआ था या नहीं हुआ था। कॉन्फिडेंशियल वीएम सर्विस में आपकी जो सर्विस है उसको एनक्रिप्ट कर दिया जाता है। आप देख सकते हैं this service adds protection to your data in use by keeping memory of this VM encrypted with keys that Google doesn't have access to. तो गूगल के पास उस की का एक्सेस भी नहीं होगा, तो इसका नुकसान ये है कि अगर आप वो की भूल गए तो फिर आप अपने डेटा को रिकवर कर नहीं कर पाएंगे, थोड़ा मुश्किल आपके लिए हो जाएगा। अगर आप इसी virtual machine के ऊपर कंटेनर्स बनाना चाहते हैं या कंटेनर वाला काम करना चाहते हैं तो गूगल कहता है कि भाई आप जो है ऐसी कंपैटिबल इमेज लीजिए जिस पे कि कंटेनर पे इजीली काम हो जाए। तो आप कंटेनर फ्रेंडली इमेज ले सकते हैं। यहाँ पे देखो ये आ रहा है, कंटेनर इमेज कौन सी लेनी है उस हिसाब से आप उस पर ये पहले ही ये ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। ये अदर क्लाउड में ऑप्शन नहीं होता है। तो गूगल में गाइज बहुत सारे ऐसे फीचर मैंने देखे हैं जो जनरली आपको नहीं मिलते हैं। इवन आपको गूगल का एक सबसे अच्छा फीचर बताता हूँ जो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा, कहीं भी आपको नहीं मिलेगा। मैं आपको बताता हूं, यहां पे एक ऑप्शन होगा कस्टम का, आप कस्टम वीएम सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूं, आप यहां पे जाएं और यहां पे कस्टम का ऑप्शन आपको आएगा नजर। ये देखिए कस्टम, आप इस कस्टम पे क्लिक कर दीजिए। ये ऑप्शन दुनिया में किसी क्लाउड में नहीं है आज की डेट में, ये सिर्फ और सिर्फ गूगल आपको देता है कि आप अपनी मर्जी से मेमोरी सेलेक्ट कर लो। हालांकि ये 0.25 के डिफरेंस में होगी, आप देख सकते हो 3 होगी, फिर 3.525 होगी, फिर 3.5 होगी, फिर 3.75 होगी, लेकिन आप अपनी मर्जी की रैम सेलेक्ट कर लो, अपनी मर्जी के कोर सेलेक्ट कर लो। आपको 2 चाहिए, 4 चाहिए, 10 चाहिए, हालांकि उसी हिसाब से उसी रेशियो में ये मेमोरी को भी लेगा, लेकिन उससे ज़्यादा चाहिए, कम चाहिए, एग्जैक्ट जितनी आपको चाहिए उतनी मेमोरी का सर्वर आप बना सकते हो। ये ऑप्शन आपको ए डब्ल्यू एस या एज्योर में नहीं मिलेगा। वहाँ अगर आपको चौबीस जी बी रैम का सर्वर मिल रहा है तो 24 मिलेगा, 20 मिलेगा, 18 मिलेगा, लेकिन आपकी एग्जैक्ट रिक्वायरमेंट है कि मुझे 21 जी बी रैम वाला सर्वर चाहिए, तो वो काम आप ए डब्ल्यू एस में नहीं कर सकते, क्योंकि वहाँ पे तो फिक्स्ड कॉन्फ़िगर्ड साइज़ के मशीनें हैं। लेकिन Google Cloud में कस्टम virtual machine का ऑप्शन होता है जो इसको खास बना देता है बाकी अदर क्लाउड से। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इक्कीस जी बी की रैम ली है। मैं कहता हूँ कि भाई मुझे छः virtual C P U चाहिए, तो मैं अपनी मशीन इस हिसाब से बना सकता हूँ। ये ऑप्शन आपको किसी क्लाउड में नहीं मिलेगा, उसी हिसाब से आपको बिल पे करना है। बिल यहाँ पे बन गया है। अब फॉर एग्जाम्पल मैं इस मेमोरी को कम करता जाऊंगा, मेरा बिल कम होता जाएगा। आप देखिए मेरा बिल कम हो जाएगा। मैंने यहाँ पे पंद्रह जी बी रैम कर दी तो मेरा बिल कितना है एक सौ सत्तावन। मैं यहाँ पे कोर कितनी कर देता हूँ, मैं कोर यहाँ पे दो कर देता हूँ, मेरा बिल और कम हो जाएगा। आप देखिए पचहत्तर डॉलर हो गया। तो गाइस कस्टम मशीन भी आप क्रिएट कर सकते हो। मशीन टाइप में आप कस्टम ले लो तो आप अपनी मर्जी से सीपीयू जितने आपको चाहिए, virtual CPU जितनी रैम आपको चाहिए, आप खुद सेलेक्ट करके अपनी मशीन क्रिएट कर सकते हो। ये फीचर गाइस बहुत ब्यूटीफुल फीचर है जो जनरली कहीं और नहीं मिलता है। तो मैं ऐसा करता हूँ, मैं खुद यहाँ पे कस्टम मशीन बना के दिखाता हूँ आपको एक। तो यहाँ पे मैं तीन जी बी की रैम ले लेता हूँ और दो कोर ले लेता हूँ, तो फोर्टी नाइन डॉलर का मेरा खर्चा आ रहा है। चलें जी, तो ये मैंने आपको करके दिखा दिया। इसके बाद मैं यहाँ पे operating systems में क्या लेता हूँ ये मेरे पे डिपेंड करता है। तो मैं सेंटोएस ले सकता हूँ, Debian ले सकता हूँ, फेडोरा ले सकता हूँ। Red Hat अगर मैं लेता हूँ तो इसकी भी लाइसेंस फीस होती है, तो ये आप ले सकते हैं। अगर आप विंडोज़ के साथ जाना चाहते हैं आप विंडोज़ के साथ जा सकते हैं। चॉइस इज़ योर्स गाइस। आप कोई भी जो भी आपको लगता है कंटेनर ऑप्टिमाइज operating systems चाहते हो Linux का, वो भी आप यहाँ पे ले सकते हो। अगर फिर भी आपको लगता है यार जो मशीन मुझे यहाँ चाहिए वो मुझे यहाँ नज़र नहीं आ रही है, तो फिर आप इनके पास एक ऑप्शन होगा, मैं आपको दिखाता हूँ। आप इनके मार्केट प्लेस पे जाके, ये रहा इनका मार्केट प्लेस, आप इस पे जाके क्लिक करें और इनके मार्केट प्लेस में अ, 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 एक मिनट, एक मिनट, शो एडवांस कॉन्फ़िगरेशन, और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको वो operating systems कहाँ मिलेगा। V M solution in market place. तो गाइज आपको यहाँ देखें लेफ्ट साइड में मार्केट प्लेस का ऑप्शन दिख रहा है, आप यहाँ से ये ऑप्शन उठा सकते हैं। ठीक है, फिलहाल मैं अभी उस पर नहीं जा रहा, उस पर बाद में आएंगे, तो एक एक करके लैब करते हैं। तो फिलहाल मैं विंडोज़ की लैब करा रहा हूँ, तो मैं Windows Server सेलेक्ट कर लेता हूँ। Windows Server में मेरे पास गूगल पे जो सपोर्टेड, अ, इमेजेस हैं वो Windows Server 2012 R two data center है, 2016 है, 2019 है, 2022 है और Windows Server वर्जन ट्वेंटी एच टू भी है। तो ये कुछ वर्जन्स हैं, यानी कि 2008 का वर्जन यहाँ पे अब आपको नहीं मिलेगा, 2012 से पुराना अब आपको नहीं मिलेगा। इवन अगर आप जाओगे एज्योर के ऊपर तो वहाँ तो शायद 2012 भी हटा दिया है, 2016 और 19 ही अब रह गया है। तो आप ये सारी चीज़ें चेक कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे Windows server 2012 R two data center ले लेता हूँ और इसके साथ मैं स्टोरेज कितनी लगाना चाहता हूँ। स्टोरेज में कुछ ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, balance persistent disk, extreme persistent disk, SSD persistent disk और स्टैंडर्ड। तो बाय डिफॉल्ट बैलेंस्ड हमें मिली हुई है, यही हम रखते हैं। स्टोरेज साइज आप चाहे तो कम भी कर सकते हैं, इन्होंने 50 लिया है, 50 ले सकते हो आप, चाहे तो 40 कर दो, आप 40 भी ले सकते हो। आप ज़्यादा लेना चाहते हो, 4000 करना चाहते हो तो क्या कर सकता हूँ मैं, चेक कर लेते हैं, क्योंकि एरर आएगा। आप इसका मैक्सिमम साइज मैं दिखा दूं, पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस से ज़्यादा बड़ा साइज आप नहीं ले सकते। तो ये है इसका मैक्सिमम साइज। अगर पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस मैं करके देखता हूँ, पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस, मुझे कोई एरर नहीं आ रहा। सैंतीस करूँ, एरर आ गया, आप देख सकते हो। तो इस तरीके से आपको ये पता चल जाता है, इस तरीके से वैल्यू बढ़ाने से कि मैं अगर कई बार आप लोग मुझसे पूछ सकते हो कि सर यहाँ पे मैक्सिमम साइज़ क्या आएगा, तो आप खुद भी चेक कर सकते हो। आप वैल्यू को बढ़ाते जाओ, अपने आप वो एरर दे देगा और बता देगा कि मैक्सिमम वैल्यू क्या है जो यहाँ पे डाली जा सकती है। तो सीखने का आसान तरीका आपको समझा रहा हूँ, आप इस तरीके से सीख सकते हैं। डिलीशन रूट पे रूल पे जाएंगे तो ये कहते हैं कि जब भी आप अपनी मशीन को डिलीट करें तो आप क्या चाहते हैं, क्या ये स्टोरेज उसके साथ ही डिलीट हो जाए या फिर स्टोरेज डिलीट ना हो अगर मैं virtual machine को डिलीट करूं। दोनों ऑप्शन आपके पास हैं। बाय डिफॉल्ट ये स्टोरेज अपने आप डिलीट हो जाती है VM के डिलीट करने पे, लेकिन आप चाहते हो कि VM डिलीट हो जाए तो भी ये स्टोरेज डिलीट ना हो, तो आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिएगा, आपकी ये वॉल्यूम डिलीट नहीं होगी पचास जीबी की। आपका जो डेटा पड़ा है इस स्टोरेज में वो एज इट इज रहेगा virtual machine के डिलीट होने के बाद भी। ये काम आप कर सकते हैं। फिलहाल मैं डिलीट बूट और डिस्क के साथ जा रहा हूं, तो मुझे ऐसा कुछ नहीं करना है। अब बाय डिफॉल्ट देखें गूगल में एक और इंटरेस्टिंग चीज़ है, गूगल मैनेज एनक्रिप्शन की। गूगल के जो आप देख सकते हैं कि जो एनक्रिप्शन है वो बाय डिफॉल्ट लगा हुआ होता है, जबकि ये AWS या एज्योर के अंदर बाय डिफॉल्ट नहीं होता है, वहां आपको इनेबल करना पड़ता है। वहां बाय डिफॉल्ट अनएनक्रिप्टेड होता है, यहां बाय डिफॉल्ट एनक्रिप्टेड होता है। ये भी एक अच्छी चीज़ है Google क्लाउड के अंदर। इसके साथ साथ आप देख सकते हैं कस्टमर मैनेज एनक्रिप्शन की भी है। अगर आप गूगल के अलावा गूगल से ही अपनी की मैनेज करना चाहते हैं, खुद की एक की लेना चाहते हैं और उसके थ्रू ये एनक्रिप्ट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। और अगर आप गूगल के बाहर कहीं और से manage outside of Google cloud, जो कि की गूगल पे नहीं है, गूगल उसको मैनेज नहीं कर रहा है, अगर कोई की आप बाहर से लेकर आना चाहते हैं, कोई एनक्रिप्शन टेक्निक किसी दूसरे थर्ड पार्टी वेंडर से लेकर आना चाहते हैं, तो उसका भी सपोर्ट Google क्लाउड में दिया गया है। ऑल्दो ये अदर क्लाउड में नहीं है, पर गूगल में ये ऑप्शन दिया गया है। स्नैपशॉट शेड्यूल कर सकते हैं। क्या मेरी virtual machine का मैं चाहता हूं कि मेरा एक स्नैपशॉट यहां पे शेड्यूल हो जाए कि वो अपने आप उसका एक स्नैपशॉट हर 24 घंटे या हर 12 घंटे के बाद बन जाए, तो इस तरह का स्नैपशॉट शेड्यूल आप कर सकते हैं। ठीक है, फिलहाल ये कह रहा है देयर आर नो शेड्यूल्स, तो आपको पहले शेड्यूल क्रिएट करना पड़ेगा, उसके बाद ये सारा काम होगा। तो फिलहाल अभी कोई शेड्यूल हमने नहीं किया हुआ, तो इसलिए वो मुझे यहाँ पे शो नहीं कर रहा है।
अब यहाँ पे कहते हैं use a custom device name, तो हमारा नाम वही आ गया, ठीक है, जो हमने वहाँ पे लिया होगा इंस्टेंस वन, तो ये यहाँ पे डिवाइस नेम वही दिखा रहा है, पर आप इसको बदलना चाहो तो आप बदल सकते हो, ठीक है। जैसे कि मैंने वहाँ पे technical guftgu वीएम किया था, देखो अपने आप आ गया ना वो नाम, तो अपने आप वो नाम जो है, जो भी मेरे वीएम का नाम था वही नाम यहाँ पे आ जाएगा। इसको करने के बाद आप सेलेक्ट कर दें, तो मैंने यहाँ पे विंडो की मशीन ले ली है। ऑफ कोर्स ना विंडो की मशीन लेने की वजह से मेरा प्राइस बढ़ गया होगा, एक सौ उन्नीस डॉलर समथिंग का मेरा प्राइस मंथली हो गया है। आवरली चार्जेस यहाँ पे लगते हैं, ठीक है। ऑल्दो ये बिल जो होता है गाइज, ये आवरली जो आपको दिख रहा है ना, ये भी आवरली नहीं होता है, ये मिनट के हिसाब से होता है, ठीक है। अगर आपने दो मिनट ही चलाई है तो फिर इतना भी नहीं लगेगा, दो मिनट का ही प्राइस आपको देना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस हो गई। यहाँ पे मैंने विंडो का सर्वर ले लिया। इसके बाद सर्विस अकाउंट क्या होता है ये बात हम बाद में करेंगे। अभी यहाँ पे अलाउ डिफ़ॉल्ट एक्सेस, जो डिफ़ॉल्ट चीज़ें हैं वो क्या होती हैं आप देख सकते हो। Read only access to storage and service management, write access to stack driver logging and monitoring, ये सारी डिफ़ॉल्ट चीज़ें हैं जो आपको मिलती हैं। उसके अलावा कुछ और एक्सेस आप चाहते हो तो आप यहाँ पे दे सकते हो। फायरवॉल का मतलब है जैसे कि ए डब्ल्यू एस के अंदर सिक्योरिटी ग्रुप बनाते हैं एक ई सी टू इंस्टेंस क्रिएट करते टाइम, जिसमें कि आप पोर्ट अलाउ करते हो। सिमिलरली यहाँ पर भी फायरवॉल के नाम से ये ऑप्शन दिया गया है जिसमें आप अपने पोर्ट अलाउ करते हो। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे सिर्फ दो दिए गए हैं क्विकली क्रिएट करने के लिए। अगर आप स्पेशल पोर्ट्स ऐड करना चाहते हो, फॉर एग्जांपल RDP, ICMP या व्हाटएवर, तो फिर वो जो है आप बाद में इसके वीएम के क्रिएट होने के बाद जाके कर सकते हो। फिर ये ऑप्शन इन्होंने यहाँ पे हाइड किए हुए हैं। ये कहते हैं कि भाई आप खाली इतने ऑप्शन सेट करके भी अपनी वीएम क्रिएट कर सकते हो, लेकिन अगर आप डिटेल में जाके कुछ चेंजेस करना चाहते हो नेटवर्किंग के अंदर, डिस्क के अंदर, तो आप वो काम भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आप अपने खुद के वीपीसी के अंदर बनाना चाहते हो, वर्चुअल नेटवर्क में बनाना चाहते हो, तो आप उसको सेलेक्ट कर लो। फिलहाल मेरे पास मेरा डिफॉल्ट नेटवर्क है तो मैं उसी में इस वीएम को बनाऊंगा। आईपी की बात करें तो आपको एक डायनामिक आईपी मिलती है जो यहाँ पे एफेमरल नाम से कही जाती है। गूगल उसको एफेमरल आईपी कहता है, लेकिन आप चाहें तो आप अपनी एक स्टैटिक आईपी, देखो यहाँ लिखा है reserve static internal IP address, आप ये भी ले सकते हो। प्राइस दोनों का सेम रहेगा, चाहे आप डायनामिक ले लें चाहे आप रिजर्व ले लें। देखो मैं अगर यहाँ पे रिजर्व कर देता हूँ और यहाँ पे एक आईपी भी लेता हूँ, प्राइस अभी पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, प्राइस है एक सौ उन्नीस पॉइंट सेवेंटी सिक्स। अब मैं यहाँ पे आईपी रिजर्व कर रहा हूँ, देखिए यहाँ पे external IPv four address ephemeral आ रहा है। मैं कहता हूँ कि हाँ मैं इसे क्रिएट करना चाहता हूँ, तो एक आईपी एड्रेस आप क्रिएट कर लो, reserve a new static IP address, इसको नाम दे दो माई स्टैटिक आईपी, ठीक है, और डिस्क्रिप्शन में कुछ मत दो और रिजर्व कर दो। एक सौ उन्नीस डॉट छिहत्तर अभी आपको बिल दिख रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ, इसके रिजर्व होने के बाद भी बिल सेम रहेगा, एक सौ उन्नीस डॉट छिहत्तर ही रहेगा। आप देख सकते हो मैंने आईपी को रिजर्व कर दिया, बावजूद उसके बिल सेम है। कहने का मतलब पब्लिक आईपी चाहे स्टैटिक हो या डायनामिक हो, दोनों केसेस में बिल सेम रहता है, अलग से कोई प्राइस नहीं लगता है। तो आपकी मर्जी, आप स्टैटिक भी लेकर काम कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे स्टैटिक आईपी ले ली है। स्टैटिक आईपी का फायदा ये है कि ये कभी भी चेंज नहीं होगी। जो मिल गई है thirty four dot hundred dot two fifty two dot two thirty four, यही आईपी आपकी परमानेंट रहेगी, ये चेंज नहीं होगी। अगर एफेमरल आप लेते हो उस केस में क्या होता है, उस केस में आपको ये नुकसान है कि आप जब भी अपनी वीएम को स्टॉप करोगे और उसके बाद दोबारा स्टार्ट करोगे तो आपकी आईपी एड्रेस चेंज हो जाएगी। ये जो पब्लिक आईपी है, पब्लिक आईपी को Google क्लाउड में एक्सटर्नल आईपी कहा जाता है और प्राइवेट आईपी को Google क्लाउड में इंटरनल आईपी कहा जाता है। तो ये चीज़ भी आप याद रखिएगा। तो यहाँ पे मैंने एक स्टैटिक आईपी दे दी है, ये बाकी चीज़ें अभी आपको करने की जरूरत नहीं है। एडिशनल डिस्क अगर आप कोई लगाना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे मेरे लैपटॉप के अंदर मेरे पास डी ड्राइव है, ई ड्राइव है, एफ ड्राइव है, जी ड्राइव है, इसी तरीके से अगर आप अपने सर्वर के साथ मल्टीपल डिस्क अटैच करना चाहते हैं तो आप डिस्क वन, डिस्क टू या जो भी नाम आप देना चाहते हैं, डी ड्राइव, ई ड्राइव, उस नाम से आप यहाँ पे मल्टीपल स्टोरेज कनेक्ट कर सकते हैं, आपके पास ऑप्शन होता है। अगर कोई पहले से डिस्क आपके पास पड़ी है उसे इस वीएम में अटैच करना है, वो भी आप कर सकते हैं। कोई लोकल एसएसडी अगर आपके पास आप करना चाहते हैं अटैच तो वो भी कर सकते हैं। लोकल एसएसडी के बारे में भी मैं आपको बता चुका हूं। और मिनिमम साइज तीन सौ पचहत्तर जीबी होता है, इससे कम आप नहीं ले सकते, इससे ज़्यादा आप ले सकते हो, ठीक है। ये डायरेक्ट अटैच स्टोरेज होती है और बहुत फास्ट होती है, बट नुकसान ये है कि इसका डेटा जो है वीएम के स्टॉप होने पर डिलीट हो जाता है। तो ये चीज़ें मैंने आपको समझा दी। अगर आप shielded vm चाहते हैं तो आप shielded vm ले सकते हैं। क्या होता है shielded vm? आप देख सकते हैं shielded VM features include trusted UEFI firmware and come with options for secure boot, V T P M and integrity monitoring. ज़्यादा पढ़ना चाहते हो लर्न मोर पे क्लिक करो, यहाँ पे आप पढ़ सकते हो कि भाई shielded vm में क्या फीचर है। बेसिकली आपके वीएम को ये बहुत सिक्योर कर देता है, हर कोई इसको एक्सेस नहीं कर पाएगा, बूट नहीं कर पाएगा, जो हैकर्स हैं उनसे ये उसको बचा के रखता है। या कई बार क्या होता है कि कोई ऐसे मालवेयर या ऐसे वायरसेस आपके वीएम में एंटर कर जाते हैं इंटरनेट के थ्रू, जिससे कि आपकी वीएम को वो नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो उन चीज़ों को ये ब्लॉक कर देता है। तो shielded vm जो होती है एक अलग टाइप की वीएम है इनकी, आ, अलग टाइप की नहीं है, इट्स अ काइंड ऑफ आप कह सकते हो कि यहाँ पे आपको सिक्योरिटी मिल जाती है। तो ये आप यहाँ पे डिटेल में पढ़ सकते हैं, आपको यहाँ पे ये सारी ऑप्शंस मिल जाएंगे कि shielded vm क्या होता है। तो फिलहाल मैं इस ऑप्शन को भी इग्नोर कर रहा हूँ। मैनेजमेंट सोल टेनेंसी पे अभी हम नहीं जाते। यहाँ पे लास्ट में ये दिखाएगा your free trial credit will be used for this VM instance, यानी कि अभी जो मेरे को ये पैसे मिले हुए हैं यहाँ पे बाईस हज़ार नौ सौ अट्ठानवे रुपये, इसमें से ही मेरे पैसे कट जाएंगे इस वीएम का जो भी बिल मेरा बनेगा।
एक और अच्छी बात, जो बहुत अच्छी बात है Google क्लाउड की, वो ये है कि आप में से बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि सर मुझे जो है कमांड लाइन पे, ये तो Console पे आप पढ़ा रहे हो, जो कमांड्स होती हैं उस पे, उसके थ्रू काम करने को इंडस्ट्री में आता है, वो कैसे होगा। देखो मैंने तब भी यही कहा था जब मैं AWS पढ़ा रहा था, जब मैं एज्योर पढ़ा रहा था, और आज जब मैं Google क्लाउड पढ़ा रहा हूँ तब भी यही कह रहा हूँ कि जब आप इंडस्ट्री में जाते हैं आपको वहाँ पर स्क्रिप्ट्स, कमांड्स दी जाती हैं, क्योंकि देखो कमांड्स किसी को याद नहीं रहती। मैं फिर यही बात कह रहा हूँ, देखो Google क्लाउड में एक अच्छा फीचर आपको दिखाऊं जो अदर क्लाउड में नहीं है। ये देखो सबसे नीचे देखो इक्विवेलेंट कमांड लाइन, आप बस इस पर क्लिक कर दो, अपने आप पूरी कमांड क्रिएट हो गई। जो जो ऑप्शन मैंने सेलेक्ट किए हैं, मैंने अपनी मशीन का नाम technical guftgu वीएम रखा है, मेरा वही वीएम नाम आ गया। मेरी स्टैटिक आईपी क्या है, ये मेरी स्टैटिक आईपी है। मेरा सबनेट क्या है, डिफ़ॉल्ट है। मेरा सर्विस अकाउंट क्या है, ये है। मैंने टैग कौन से लगाए हैं वो टैग नज़र आएंगे आपको। मैंने साइज़ क्या लिया है स्टोरेज का, वो नज़र आएगा। एज इट इज़ जो काम मैंने किया है वो यहाँ कमांड में नज़र आ रहा है। अब आपको ये कमांड, इतनी बड़ी कमांड याद रखने की जरूरत क्या है, आप मुझे बताइए। ये यहाँ पे पहले से ही गूगल ने बना के दे दी, तो काम आप Console से करो या इससे करो। अब आप रियल टाइम में जब इंडस्ट्री में होंगे तो ये आपको पूरे का पूरा जो कमांड लाइन है ये दे दिया जाएगा और आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपको यहाँ पे वीएम का नाम चेंज करना है, जैसे मैं इसे कॉपी करता हूँ और कॉपी करके मैंने नोटपैड पे लिख लेता हूँ। अब यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल मुझे वीएम का नाम technical guftgu वीएम नहीं चाहिए, तो मैं यहाँ पे नाम बदल के क्या कर सकता हूँ, माई कस्टम वीएम। अब मेरा जो वीएम बनेगा उसका नाम ये आएगा। तो यानी आपको एक स्क्रिप्ट शेयर कर दी जाती है, आपको एक पूरा कमांड लाइन शेयर कर दिया जाता है, कमांड शेयर कर दी जाती है, उसमें आप अपने अकॉर्डिंग चीज़ें चेंज कर सकते हो। जैसे आप जोन चेंज कर सकते हो, रीजन चेंज कर सकते हो, मशीन का टाइप चेंज कर सकते हो, ये सारी चीज़ें आप चेंज कर सकते हो। बाकी फॉर्मेट एज इट इज़ रहेगा। आप इस फॉर्मेट को उठाइए, इसे कंट्रोल ए करके कॉपी करिए और एज इट इज़ इसे अपने क्लाउड में रन करा दीजिए, तो भी आपकी मशीन क्रिएट हो जाएगी। मैं आपको दिखाता हूं, एक्टिवेट क्लाउड शेल पे क्लिक करिए, आपका यहां पे क्लाउड शेल ओपन होगा। मैं आपको दिखाता हूं, जस्ट अ मिनट। तो आप देख सकते हैं क्लाउड शेल के लिए एक मशीन प्रोविजन की जा रही है और देखें ये मेरा क्लाउड शेल ओपन हो गया है। अब मैं यहां पे कुछ नहीं कर रहा, मैं इस कमांड को एज इट इज पेस्ट कर रहा हूं, ठीक है, पेस्ट कर दिया, मैंने कुछ नहीं किया। अब मैं सिंपल एंटर कर रहा हूं मशीन। देखो मेरे पास इस तरह का एक नोटिफिकेशन आएगा, authorise cloud shell, G cloud is requesting your credential to make a GCP API call. मैं ऑथराइज करूंगा, जैसे ही मैं ऑथराइज करूंगा ये काम ये अपने आप कर देगा और मेरी वीएम क्रिएट कर देगा। अब आप बताइए पूरे क्लाउड में मुझे आ, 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 एक एरर आ रहा है, VM instance are not included with the free trial, to use them first enable billing on your account. मैं जैसे यहाँ क्रिएट पे क्लिक करूंगा ना तब भी मेरे पास यही एरर आएगा, आप देखिए। तो यहाँ से ही मैं मैनेज कर लूंगा। तो जैसे ही मैं क्रिएट पे क्लिक करूंगा, आ, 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 क्रिएट करने से तो ये क्रिएट हो गया, तो बिलिंग तो इनेबल है इसका मतलब। तो फिर यहाँ पे क्या इशू आया, First enable billing on your account, I think यहाँ भी एरर आना चाहिए। लेट्स सी, क्योंकि बिलिंग इनेबल है तो दोनों जगह ब्लॉक होना चाहिए। Windows VM instances are not included with a free trial. Okay, तो भाई ये नहीं बन पाएगी, ये नहीं बन पाएगी। आप देखिएगा यहाँ पे भी एरर आएगा। ये भले ही यहाँ पे बना रहा है बट ये बनेगा नहीं, क्योंकि विंडोज़ वीएम जो है वो फ्री नहीं है, are not included with the free trial. तो गूगल के साथ ना देखें आपने, गूगल ने थोड़ी सी शानी पत्ती करी है। अगर आप देखें कि इन्होंने यहाँ पे कहने को तो बाईस हज़ार रुपये दे दिए हमें, लेकिन ये एक छोटी सी विंडोज़ मशीन भी आप नहीं बना पा रहे हैं। ये कह रहे हैं उसके लिए आपके पैसे लगेंगे। तो ये थोड़ा सा मसला है गूगल के साथ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये हो रहा है। तो अभी ये जैसे ये मशीन है ना, ये भी नहीं बनेगी, आप देखिएगा एरर आएगा। I will show you. तो आप देख सकते हैं मेरी मशीन क्रिएट नहीं हुई है। नोटिफिकेशन में जाएंगे तो यहाँ पर भी आ गया है कि भाई मशीन क्रिएट, एक मिनट, अभी यहाँ पे भी आना चाहिए। मैं रिफ़्रेश करता हूँ, एरर मिलना चाहिए मुझे। तो इन्होंने मशीन क्रिएट नहीं करी। क्यों नहीं करी? क्योंकि विंडोज़ क्रिएट नहीं होती है, ठीक है। तो ये भी एक बात आपको सीखने को मिल गई कि फ्री अकाउंट में सारी चीज़ें नहीं बन सकती, भले ही बाईस हज़ार रुपये मिले हुए हों। तो ये गूगल का मैंने कहा ना, ये इनकी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी है, तो ये बड़े शाणे हैं इस काम में। तो आप देख सकते हैं इन्होंने पैसे भी दे दिए और चीज़ें भी नहीं बनाने दे रहे, तो it's not good I think. चलें, तो विंडोज़ मशीन आपको फिर भी मैं बना के दिखाऊंगा। तो मैं एक काम करता हूँ, आपको अपने दूसरे अकाउंट से लॉगिन करता हूँ जिसमें मेरा बिल ऑलरेडी एक्टिवेटेड है, बिलिंग अकाउंट। तो मैं वहाँ से आपको ये मशीन बना के दिखाता हूँ। जस्ट तो आप देख सकते हो मैं दूसरे अकाउंट में लॉगिन कर लिया है मैंने, क्योंकि यहाँ पे मेरा ये पेड अकाउंट है। तो मैं यहाँ पे क्रिएट इंस्टेंस पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे एक विंडो मशीन बना के देखते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने समझा दी हैं। तो अब मैं यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं कर रहा हूँ, सिंपली मैं विंडो सेलेक्ट करूँगा। तो यहाँ पे मैं इसको एन वन ले लेता हूँ और यहाँ पे मैं चेंज बूट डिस्क में जाके मैंने अपनी इमेज जो है वो चेंज करनी है। यहाँ पे मुझे operating system विंडोज़ चाहिए तो मैं विंडोज़ सेलेक्ट करूँगा। यहाँ पे 2012 आ गया है, सेलेक्ट कर लीजिए। इसका प्राइस मुझे यहाँ नज़र आ जाएगा, इकसठ डॉलर पर आवर का ये चार्ज है। चलो ठीक है, बाकी सारी चीज़ें एज इट इज़ है, मैं आपको समझा चुका हूँ। मैं जस्ट ये वीएम क्रिएट करके दिखा रहा हूँ। तो ये वीएम नॉर्मली भी क्रिएट हो जाएगी, कमांड लाइन से भी क्रिएट हो जाएगी। तो फिलहाल मैं आपको नॉर्मली क्रिएट करके दिखा रहा हूँ। और Google Cloud में ये अच्छी बात है कि यहाँ पे 30 सेकंड के अंदर अंदर आपकी वीएम क्रिएट हो जाती है। सबसे फास्ट क्रिएट करने का दावा करते हैं ये लोग in comparison to AWS and Azure। और ये रियलिटी भी है क्योंकि आप देखिएगा बहुत जल्दी वीएम रेडी हो जाएगी, बहुत ही जल्दी।
तो इसका नाम देखें आप, रेडी हो चुकी है, स्टेटस ग्रीन आ गया है। इसको इंटरनल आईपी यानी कि पब्लिक आईपी मिल गई है, external IP sorry internal IP यानी प्राइवेट आईपी मिल गई है और एक्सटर्नल आईपी यानी कि पब्लिक आईपी मिल गई है। अब मैं इसका आरडीपी लेना चाहूँ तो मैं इसका आरडीपी ले सकता हूँ। आपने जस्ट आरडीपी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे ये कहेगा डाउनलोड दी आरडीपी फाइल। तो इससे पहले लेकिन मैं आरडीपी का पासवर्ड सेट कर, करूँगा। तो यहाँ पे मैं इसका पासवर्ड जो भी लेना चाहूँ, सपोज मैं इसका पासवर्ड लेना चाहता हूँ technical guftgu, ये मैंने इसका पासवर्ड डाल दिया, सेट कर दिया। तो देखिए ये एक एरर आ रहा है कि भाई आपने बहुत जल्दी पासवर्ड को करने का ये काम कर दिया है, तो थोड़ा सा आप वेट करें। तो window password could not be set, try again. तो कैंसिल करते हैं, दोबारा यहाँ पे जाते हैं। थोड़ा सा टाइम लगता है एक्चुअली विंडो के पासवर्ड को सेट करने में। मशीन तो रेडी हो गई बट बाकी चीज़ें होने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, तो दोबारा ट्राई कर लेते हैं। तो मैं कहता हूँ चलो ये डिफ़ॉल्ट जो लिखा है यही रहने दो, सेट कर लो। और इसको मैं कॉपी भी कर लूँ जब तक, तो इसको मैं नोट पैड पे लिख लेता हूँ। ये मैंने नोट पैड पे लिख दिया और इसका ही पासवर्ड देखिए ये एक पासवर्ड मेरे पास आ गया, इसे कॉपी कर लीजिए, नोट पैड पे लिख लीजिए। ये भी मैंने नोट पैड पे लिख दिया। अब आप इसे क्लोज कर दीजिए, आरडीपी पे क्लिक करिए, एक आरडीपी फाइल डाउनलोड होगी आपकी, ये देख सकते हैं आप। इसको ओपन करिए, कनेक्ट पे क्लिक करिए, यहाँ पे पासवर्ड आपको डालना है, पासवर्ड आप पेस्ट कर दीजिए, ओके करिए और ये देखिए आपकी विंडो मशीन जो है रेडी हो गई है। अच्छा गाइस, तो हमने जो ये सर्वर ले लिया है ये एक्चुअली हमने डेस्कटॉप एक्सपीरियंस वाला नहीं लिया, तो ये एक गड़बड़ हमसे हो गई है। गड़बड़ भी नहीं है बट ठीक है, मतलब हमारी वीएम बन गई है परफेक्टली, जो मुझे आपको टेस्टिंग करानी थी। लेकिन एक और टेस्टिंग हम यहाँ पे करके देख लेते हैं, क्योंकि मैंने जो वीएम अभी आपको बनाकर दिखाई है उसमें डेस्कटॉप एक्सपीरियंस नहीं है। जी, GCP के अंदर जो विंडोज़ के इमेजेस हैं वो कुछ अलग टाइप से हैं basically in comparison to AWS and Azure. यहाँ पे अगर आप वो पुराने जैसा आपको पहले एक्सपीरियंस दिखता था Windows Server का, अगर उस तरह का एक्सपीरियंस चाहिए स्क्रीन वाला, तो यहाँ पे अलग टाइप की इमेज आपको लेनी पड़ती है। मैं आपको दिखाता हूँ। फिलहाल मैं एक सर्वर बनाता हूँ यहाँ पे और इसको लिखता हूँ Windows Server, मैं इसको नाम देता हूँ और इसको मैं बना रहा हूँ मुंबई में बना लेता हूँ मैं इसको। तो यहाँ पे मैं मुंबई सेलेक्ट करता हूँ और इसको आ, कुछ भी ले लें, ई टू ले लें, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और यहाँ पे ई टू मीडियम है तो इससे कुछ सस्ता है तो ले लो, आई थिंक ये वाला ले लो, माइक्रो ले लो, थोड़ा सस्ता पड़ेगा। इसको हम ले लेते हैं यहाँ पे। और अब मैं जब यहाँ जाऊँगा तो इमेज मुझे जो लेनी है, बेसिकली विंडोज़ की जो इमेज लेनी है उसमें मुझे जो इमेज लेनी है वो कौन सी लेनी है मैं आपको बताता हूँ। आपको लेनी है सर्वर विद डेस्कटॉप एक्सपीरियंस। अगर आप ये वाली इमेज नहीं लेंगे तो आपको फिर डेस्कटॉप एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा, जो अभी हमारे केस में हो रहा है। हमें ये ब्लैक स्क्रीन दिख रही है, हमें सी एल आई के थ्रू तो सारा काम कर सकते हैं, बट डेस्कटॉप एक्सपीरियंस मुझे कुछ भी नहीं दिख रहा, ब्लैक स्क्रीन दिख रही है। तो इस केस में गूगल में आप जब भी कभी सर्वर सेलेक्ट करें तो नीचे देख लीजिएगा सर्वर विद डेस्कटॉप एक्सपीरियंस, इस पर क्लिक करता हूं मैं और आपको मैं अब ये वाली मशीन बना के दिखाता हूं। और यहाँ पे साइज भी कम करके थर्टी कर देता हूं, दैट इज एनफ। सेलेक्ट करिए, आ, कुछ इशू आ रहा है तो यहाँ पे आप 50 से नीचे नहीं ले सकते, तो 50 ही लेना पड़ेगा। तो चलो 50 ले लेते हैं और S T T P S T T P S traffic allow करके मैं क्रिएट कर देता हूँ। आप चाहें तो मैं इसको इस बार कमांड लाइन के थ्रू क्रिएट करके दिखा देता हूँ। इक्विवेलेंट कमांड लाइन पे क्लिक करें, ये कमांड आ गई है, सारी चीज़ें वही हैं जो मैंने ली है, मैंने डेस्कटॉप एक्सपीरियंस वाली मशीन ली है, वो सब कुछ यहाँ पे आ जाएगा। Windows Server इमेज, ये वाली इमेज है जिसमें कि डेस्कटॉप एक्सपीरियंस भी है, तो ये आप देख सकते हैं। इसको सीधा यहाँ पे क्लिक करना है, run in cloud shell, simple है, आपको कुछ नहीं करना, अपने आप ये कमांड वहां पे चल जाएगी। एक सिंगल कोड बनाने की, लिखने की आपको जरूरत नहीं है। एज इट इज आप कमांड चलाकर भी वो काम कर सकते हैं जो अभी तक आप Console पे कर रहे थे। तो देखिए अभी मुझे क्लाउड शेल की मशीन प्रोविजन हो रही है, उसके बाद यहाँ पे अपने आप ये कमांड चल जाएगी, आप देख सकते हैं। बस मुझे एंटर प्रेस करना है, मैंने एंटर प्रेस किया, ऑथराइज करने के लिए कहेगा, ऑथराइज कर दीजिए। जैसे ही आप ऑथराइज करोगे अपने आप ये क्रिएट कर देगा। मैं दिखाता हूँ। तो वही काम जो मैंने Console से किया था मैं CLI के थ्रू कर सकता हूँ और ये बहुत इजी है। इसीलिए Google Cloud आज की डेट में बहुत इजी है, मुझे लगता है AWS या उसमें इस तरह का ऑप्शन अभी भी नहीं है, वो कोशिश कर रहे हैं कि आ जाए। ऑल्दो एज्योर में है पावर शेल का ऑप्शन, उसमें भी आता है, लेकिन वहाँ एरर आते हैं। अगर आप पावर शेल पे काम करोगे ना, वहाँ मैक्सिमम टाइम एरर आएंगे, लेकिन यहाँ नहीं आते। आप देख सकते हो क्रिएटेड का ऑप्शन मैसेज भी आ गया है सेकंडों के अंदर। Windows Server नाम से एक मशीन क्रिएट हो गई है जिसकी प्राइवेट आईपी ये है, जिसकी पब्लिक आईपी 35 डॉट समथिंग है। तो देख सकते हो, और स्टेटस भी रनिंग है। तो बड़ा ईजी है यहाँ पे कमांड लाइन के थ्रू भी काम करना। आप चाहें तो चेक कर लो, आपकी मशीन बन चुकी होगी। आप बैक करिए और ये देखें Windows Server के नाम से एक मशीन बन चुकी है। अब यहां आपको डेस्कटॉप एक्सपीरियंस मिलेगा, यानी अभी जो ये ब्लैक स्क्रीन आ रही थी ना, अब आपको ब्लैक स्क्रीन नहीं दिखेगी क्योंकि यहाँ पे डेस्कटॉप एक्सपीरियंस लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आपको इसका भी पासवर्ड सेट करना है। सेट विंडोज पासवर्ड पे क्लिक करिए, पास, यूजर नेम यही रहने दीजिए, सेट पे क्लिक कर दीजिए। तो मुझे ये एक पासवर्ड मिल गया है, इस पे आप कॉपी करें और इसको नोटपैड पे पेस्ट करके रख लें। इसके बाद अब आप इसकी आरडीपी फाइल को डाउनलोड करिए। आपको जस्ट इस आरडीपी पे क्लिक करना है, Windows Server वाले आरडीपी पे क्लिक करना है, डाउनलोड द आरडीपी फाइल, इस पे क्लिक करना है। एक आरडीपी फाइल डाउनलोड होगी, इसको ओपन करिए, कनेक्ट पे क्लिक करिए और सिंपली यहाँ पासवर्ड पेस्ट कर देना है जो अभी आपको मिला है यहाँ नोटपैड के ऊपर ये वाला पासवर्ड। तो इसको आपको पेस्ट करना है और येस करना है और आप देख सकते हैं अब आपका सर्वर स्टार्ट हो रहा है और अब आपको वही डेस्कटॉप एक्सपीरियंस मिलेगा जो मैंने आपको एज्योर या AWS पे दिखाया था। I will show you, see अभी ये स्टार्ट होगा।
सी गाइस, आप देख सकते हैं आपको डेस्कटॉप एक्सपीरियंस यहाँ नज़र आ रहा है। तो Google Cloud में ये चीज़ थोड़ी सी अलग है कि यहाँ पे विंडोज़ सेलेक्ट करते टाइम ये चीज़ देखनी पड़ती है कि भाई डेस्कटॉप एक्सपीरियंस चाहिए, तो वो ऑप्शन अलग से इन्होंने इमेजेस में दिया हुआ है, तो इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है। मैं यहाँ पे आपको एक छोटा सा वेब पेज भी बना के दिखा देता हूँ, जैसा कि मैंने AWS पे भी करके पहले दिखाया था। और यहाँ पे Google Cloud SDK पड़ा हुआ है मेरे ख्याल से, तो आप कमांड लाइन के थ्रू भी काम कर सकते हैं। इनकी मशीनों में SDK बाय डिफ़ॉल्ट है। और यहाँ पे सर्वर मैनेजर पे क्लिक करें तो ऐड रोल एंड फीचर्स आपको नज़र आएगा। ये आपको बहुत बार मैं पढ़ा चुका हूँ, एज्योर में भी, AWS में भी। तो वही वेब पेज जो हमेशा मैं वहाँ बना के दिखाता था, वही वेब पेज आज मैं आपको Google Cloud पे बना के दिखाऊंगा। तो ऐड रोल एंड फीचर्स पे क्लिक करना है आपको, थोड़ा सा ये स्टार्ट हो जाए उसके बाद इस पर आप क्लिक करेंगे तो ऐसा कुछ आपको नज़र आएगा। आपको नेक्स्ट करना है, रोल बेस्ड और फीचर बेस्ड इंस्टॉलेशन पे रहने देना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एज इट इज़ रहने देना है, कुछ चेंज नहीं करना है, आप नेक्स्ट पे रहने दें। यहाँ पे नीचे आके Web Server IIS को सिलेक्ट कर लीजिएगा बस। जैसे सिलेक्ट करोगे ये ऐड फीचर्स के लिए पूछेगा, ऐड फीचर्स पे क्लिक कर दो और नेक्स्ट पे क्लिक करते जाओ, नेक्स्ट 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 नेक्स्ट। बस जैसे ये इतनी बार करोगे अपने आप इंस्टॉल का ऑप्शन आ जाएगा, इंस्टॉल पे क्लिक कर दो, आपका जो Web Server IIS का सेटअप है वो इस पे इंस्टॉल हो जाएगा। एक बार वो इंस्टॉल हो जाए उसके बाद इस पर एक छोटा सा वेब पेज आप क्रिएट कर सकते हैं जैसा भी आप चाहें, तो मैं आपको वो भी करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि इंस्टॉलेशन में थोड़ा सा टाइम ले रहा है, बट कई बार क्या होता है कि ये आपको इंस्टॉल होता हुआ दिखता नहीं है, बट हो जाता है क्योंकि इतना टाइम ये लेता नहीं है। और मेरे को एक से दो मिनट हो गए हैं, तो मैं इसे क्लोज करता हूँ। और अगर ये इंस्टॉल हो गया होगा तो मुझे यहाँ पे जो नीचे फोल्डर नज़र आना है ना, इस पर नज़र आएगा, मैं आपको दिखाता हूँ। तो तकरीबन मुझे दो से तीन मिनट हो गए हैं, मैं दोबारा चेक करता हूँ, इस फोल्डर पर क्लिक करता हूँ और सी ड्राइव पे दोबारा क्लिक करता हूँ। तो ये देखिए मुझे आई नेट पब नज़र आ रहा है, यानी कि अब ये इंस्टॉल हो गया। इस पर क्लिक करना है आपने। इसके अंदर आपको डब्ल्यू डब्ल्यू रूट के नाम से एक फोल्डर नज़र आएगा, उस पर क्लिक करिए और इसके अंदर दो फाइलें आपको नज़र आएंगी। आप इन फाइल्स को चाहें तो ये भी रख सकते हैं। अभी आपको ये कुछ ऐसा नज़र आ रहा होगा, मैं दिखाता हूं आपको। आप अपने सर्वर की पब्लिक आईपी कॉपी करिए और कॉपी करके यहाँ ब्राउज़र में चेक करिए, आपको एक डिफ़ॉल्ट वेब पेज नज़र आएगा विंडोज़ का। ये देखिए एक डिफ़ॉल्ट वेब पेज आपको नज़र आ रहा है इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विसेज के नाम से। यही वो डिफ़ॉल्ट वेब पेज है जो यहाँ मैंने आपको खोल के दिखाया है, जो ये वाला पेज है। देखो इसको मैं आपको ओपन करके दिखाऊं, ये देखिए मैं आपको दिखाता हूं। ये देखो सेम पेज आपको वहां नजर आ रहा है ना। अब इस पेज को बदल के अगर आप कोई अपना पेज करना चाहते हैं, या आप यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं एडिटिंग कर देता हूँ, मैं यहाँ पे एक टेक्स्ट डाल देता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ technical गुफ्तगू जिंदाबाद, ठीक है, मैंने ये लिख दिया यहाँ पे। इसको बड़ा कर देते हैं या बोल्ड कर दें इसको, सेलेक्ट करके। थोड़ा सा स्लो चल रहा है तो इसे बोल्ड कर देते हैं। यहाँ पे इस साइज़ को भी बड़ा करके बीस कर देते हैं, फॉर एग्जांपल ऐसा कुछ कर देते हैं, ठीक है। जिंदाबाद गायब हो गया भाई, technical guftgu जिंदाबाद था, जिंदाबाद है, जिंदाबाद रहेगा, है। चलिए अच्छी बात है, इसको सेव करते हैं। ये कहता है जी ये वॉज डिनाइड आ रहा है, तो कोई बात नहीं, ये सेव हो जाएगा। तो आप इसको सेव कर दो, क्लोज़ करो और रिफ़्रेश करो। अगर वो सेव हुआ होगा तो नज़र आएगा, नहीं हुआ तो नहीं आएगा, ठीक है। वो ओपन विथ करके करना पड़ेगा आपको। तो चलें जी, ये सेव कर दूं मैं, एक्सेस डिनाई आ रहा है, चलो कोई बात नहीं, पूरी सेटिंग चेंज करनी पड़ेगी, तो बहरहाल इसकी ज़रूरत नहीं है हमें। मैंने ओवरऑल आपको दिखा दिया है कि आपको वेब पेज कैसा दिखता है, आपको आइडिया लग गया कैसे मशीन बनानी है, कैसे मशीन बना के आपको उस पर काम करना है। और वो जो परमिशन वाला काम है वो खैर अभी तो बहुत सारी लैब्स करनी है, तो, तो मैं धीरे धीरे आपको सिखाता जाऊंगा। अच्छा एक चीज़ याद रखिएगा, लैब करने के बाद हमेशा इन्हें टर्मिनेट करना है, तो इसे सिलेक्ट करके आपको डिलीट करना होगा इन वी एम्स को। तो वी एम्स को डिलीट कैसे करना है, अच्छा एक एक करके करना पड़ेगा। पहले इसको सेलेक्ट करिए, यहाँ इन थ्री डॉट्स पे जाइए और यहाँ पे स्टॉप का, सस्पेंड का, रीसेट का, डिलीट का ऑप्शन होता है, तो हम डिलीट करेंगे। इस पर क्लिक कर दीजिए, ये डिलीट हो जाएगी। सिमिलरली अब आप इस वीएम को, नीचे वाली वीएम को सेलेक्ट करिए, यहाँ पे जाके डिलीट कर दीजिए, ये वीएम भी आपकी डिलीट हो जाएगी। तो इस तरीके से आपने इन वीएम्स को डिलीट कर देना है ताकि आपका कोई बेवजह का पैसा ना लगे। अगर आप पैसे दे के कर रहे हैं इस लैब को, क्योंकि फ्री अकाउंट में तो ये पॉसिबल नहीं है, तो इस तरीके से आप इसको परफॉर्म कर सकते हैं। अगली वीडियोस में मैं आपको Linux भी बना के दिखाऊंगा, Linux मशीन पे वेब पेज क्रिएट करके दिखाऊंगा और विंडोज़ पे भी वेब पेजेस और बाकी काम, बहुत सारे काम करने हैं। अभी तो जस्ट ये आगाज़ हुआ है, तो I hope आपको आज की लैब इंटरेस्टिंग लगी होगी, एक कॉन्फिडेंस आया होगा कि अच्छा virtual machine इस पर ऐसे बनती है Google Cloud के ऊपर और ये सारे ऑप्शंस होते हैं। तो I hope ये सब आपको समझ आने लगा होगा। धीरे धीरे आगे की वीडियोस में भी आपको समझ आएगा, तो हमें बस सपोर्ट करते रहिए। वीडियो को यार लाइक वाइक कर दिया करो थोड़ा सा, है ना। आप लोग लिंक्डइन पे शेयर नहीं करते बिल्कुल भी, कनेक्टेड हो सारे के सारे मेरे साथ। गूगल पे सर्च करिए bhupinder rajput, आपको मेरा लिंक्डइन का आईडी मिल जाएगा, इंस्टाग्राम का आईडी मिल जाएगा, ट्विटर का आईडी मिल जाएगा। सारी जगह मुझे फॉलो करिए, कमेंट करिए, मेरे वीडियोस को शेयर करिए और मुझे टैग करना ना भूलें, ठीक है। तो चले चलते हैं अपने बोर्ड की तरफ और बात को किसी खूबसूरत शेयर के साथ ख़त्म करते हैं।
I hope यार आपको लैब बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी, आप सीख गए होंगे कि virtual machine कैसे बनाई जाती है, विंडो का जो यूजर एक्सपीरियंस वाला इंटरफेस वाली मशीन होती है वो कैसे ली जाती है, क्या प्राइसिंग होती है, क्या प्राइसिंग मॉडल होता है, ये सारी बातें आपको समझ आ गई होंगी। और जो छोटे मोटे डाउट्स रह गए हैं कि भाई सर वो जो कुछ ऑप्शन मुझे वहां नजर आ रहे थे वो डिस्कस नहीं हुए या कुछ भी, तो सारी चीजें वक्त आने पर डिस्कस की जाएंगी। जितना बेस्ट पॉसिबल था आज के लेक्चर में कवर करने की कोशिश की गई है। जो चीजें रह गई हैं ऐसा नहीं है कि वो मैं डिस्कस नहीं करूंगा, आने वाले लेक्चर में वक्त आने पर सबको डिस्कस किया जाएगा। जैसा कि वो एक शायर जो हमारे अशफाक उल्लाह खान हैं, उन्होंने एक शेर कहा था कि वक्त आने दे बता देंगे तुझे आसमां, हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है। तो थोड़ा सा इंतजार करें, थोड़ा सा इंतजार करें, सारी बातें आ जाएंगी। और चले बात को अब किसी खूबसूरत शेर के साथ खत्म करते हैं। कृष्ण बिहारी नूर जी की एक गजल है और बहुत ही फेमस गजल रही, बहुत बड़े शायर रहे, उन्हीं की एक गजल मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहूंगा कि बिछड़ के तुझसे ना जीते हैं और ना मरते हैं, बिछड़ के तुझसे ना जीते हैं और ना मरते हैं, अजीब तरह के बस हादसे गुजरते हैं। जमीन छोड़ ना पाऊंगा इंतजार ये है, जमीन छोड़ ना पाऊंगा इंतजार ये है, वो आसमां से धरती पे कब उतरते हैं। ये किसने खींच दी सांसों की लक्ष्मण रेखा, ये किसने खींच दी सांसों की लक्ष्मण रेखा, कि जिस्म जलता है बाहर जो पांव धरते हैं। ये चांद तारे जमी और आफताब तमाम, ये चांद तारे जमी और आफताब तमाम, तवाफ करते हैं। किसका तवाफ करते हैं? तवाफ करना मतलब परिक्रमा लगाना, किसी के चक्कर काटना। हयात देती हैं सांसें बस एक मकाम तलक, हयात देती हैं सांसें बस एक मकाम तलक, फिर इसके बाद तो बस सांस सांस मरते हैं, फिर इसके बाद तो बस सांस सांस मरते हैं। तो ये एक गजल है कृष्ण बिहारी नूर जी की, आई होप आपको पसंद आई होगी। और इन्हीं के एक शेर के साथ बस बात को खत्म करके जाना चाहूंगा कि जिंदगी से बड़ी सजा ही नहीं, जिंदगी से बड़ी सजा ही नहीं, और क्या जुर्म है पता ही नहीं। चलिए इसी के साथ अलविदा लेता हूं आपसे। ख्याल रखिए अपना और दुआओं में याद रखिए।